मैं शुरुआत करना चाहता हूं। आज आप सभी लोगों को इस बात का पता है कि हम किस कार्य से यहां पर आए हैं। देश के लाडले बेटे सुभाष चंद्र बोस की जयंती है आज, उसी का कार्यक्रम आप लोगों ने पीछे देखा, मेरी बहनों ने बहुत अच्छा यहां पर कार्यक्रम भी प्रस्तुत किया और इसी के उपलक्ष्य में आज इस Kavi Sammelan का भी आयोजन किया गया है। लेकिन Kavi Sammelan में आपको हर चीज मिलेगी। सबसे पहले मैं लेकिन जिस कार्य से आए हैं उस कार्य को करना चाहता हूं और चार पंक्तियों के माध्यम से अपनी श्रद्धांजलि सुभाष चंद्र बोस जी के चरणों में समर्पित करना चाहता हूं। उसके बाद इस Kavi Sammelan की व्यवस्था को हम लोग आगे बढ़ाएंगे। और जैसा कि सर अभी यहां पर बता रहे थे कि आज़ादी कोई दो चार व्यक्तियों का खेल नहीं था, दो चार व्यक्तियों ने आज़ादी नहीं दिलाई, बल्कि सात लाख बत्तीस हजार बेटों ने अपनी कुर्बानी दे दी, तब जाकर कहीं आज़ादी आई। लेकिन जब हम कह देते हैं कि दे दी हमें आज़ादी बिना खड़ग बिना ढाल, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल, तो दिल में टीस उठती है, लगता है कि कहीं हम अपने रणवाकरों का, क्रांतिकारियों का बलिदान कहीं हम भूल रहे हैं। तब कहने की कोशिश करता हूं और चार पंक्तियां आपके बीच में निवेदित करना चाहता हूं और देखना चाहता हूं कि मेवाड़ वाले क्या आप भी पहले जैसे ही kavita सुनते हैं या कुछ बदल गया है। आज से पांच सात साल पहले मैंने इसी मंच से शुरुआत की थी, पहली बार इसी मंच पर खड़े होकर मैंने kavita पढ़ी थी। आदरणीय चेयरमैन सर का, डायरेक्टर मैम का, आप सभी का बहुत बहुत आशीर्वाद मुझे मिला, जिसकी वजह से आज भी थोड़ा बहुत जो भी कुछ बन पाया हूं कहीं ना कहीं उसी का फलीभूत हुआ है। तो मैं चार पंक्तियों में देखना चाहता हूं आप मुझे कितने मन से यहां पर स्वीकार करेंगे कि बिना शहादत के आजादी कभी नहीं आ सकती थी, बिना शहादत के आजादी कभी नहीं आ सकती थी, और चरखे से अंग्रेजों की फौज नहीं जा सकती थी, और चरखे से अंग्रेजों की फौज नहीं जा सकती थी। जान हथेली पर रखकर, कि जान हथेली पर रखकर जब वीरों ने हुंकार किया, आजादी की दुल्हन ने आना तभी स्वीकार किया, आजादी की दुल्हन ने आना तभी स्वीकार किया। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत मन दिया आपने, बहुत अच्छा लगा। और चार पंक्तियां सुभाष चंद्र बोस जी के लिए मैं समर्पित करना चाहता हूं और बताना चाहता हूं, चार पंक्तियों में कहीं परिभाषित करना चाहता हूं, बिल्कुल नई पंक्तियां हैं। अगर बात आप लोगों तक पहुंचे तो फिर आपकी ऊर्जा यहां तक आए।
कि भटके थे देश देश देशभक्त किए एक देशभक्ति वाली लौ जगाई थी सुभाष ने। कि भटके थे देश देश देशभक्त किए एक देशभक्ति वाली लौ जलाई थी सुभाष ने। और तुम मुझे खून दो तो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, हुंकार ऐसी ही लगाई थी सुभाष ने। कि तुम मुझे खून दो तो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, हुंकार ऐसी ही लगाई थी सुभाष ने। और सिंह से दहाड़े फिर भारती के लाल यहाँ, कि सिंह से दहाड़े फिर भारती के लाल यहाँ, चिंगारी ऐसी सुलगाई थी सुभाष ने। और गुलामी की बेड़ियों को काट कर फेंक दिया, भारत को आजादी दिलाई थी सुभाष ने। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं चाहता हूं कि इस व्यवस्था को आगे बढ़ाया जाए और सबसे पहले इस मंच पर आमंत्रित करना चाहता हूं आदरणीय दादा आलोक बेजान जी, जो कि हमारे बीच में बुलंदशहर से चलकर आए हैं और एक बहुत ही अच्छे शायर। जब आप इन्हें सुनेंगे तो कहीं आप इनके साथ खो जाएंगे। मैं चाहता हूं ऐसे नहीं, एक बार दोनों हाथ ऊपर उठाकर बड़ी तालियों से बड़े शायर को इस मंच पर आमंत्रित किया जाए। और इसके बाद बड़े भैया प्रतीक गुप्ता जी, जो कि आप लोगों ने नाम सुना होगा काइट का, काइट कॉलेज में भैया प्रोफेसर हैं और हास्य के बहुत ही अच्छे भैया कवि हैं। एक बार जोरदार तालियों से भैया को भी आप आपके बीच में आमंत्रित करिए। और इसके बाद मैं आपके बीच में आमंत्रित करना चाहता हूं बड़े भैया एलेश अवस्थी जी, जो कि आगरा से हमारे बीच यहाँ पर चलकर उपस्थित हुए हैं। भैया की जब आप ओज की रचनाएं सुनेंगे तो कहीं आपकी देशभक्ति की आपका खून खौला देंगे, आपके रक्त के प्रभाव को तेज कर देंगे बड़े भैया एलेश अवस्थी जी। ये छोटी मोटी तालियां देखो चलेंगी नहीं, तालियां बजाया करो तो एक बार जोरदार सारे मिलके बजाया करो। और एक और चीज कहना चाहता हूं, तालियां बजाने ना बजाने से कोई kavita बड़ी छोटी नहीं होती है, लेकिन जब आप लोग मन से तालियां बजाते हैं तो हम लोगों को ये पता लग जाता है कि जो बात हम यहाँ पर खड़े होकर कह रहे हैं वो बात आप लोगों तक पहुंच रही है, बस इससे ज़्यादा और कुछ नहीं होता। तो आप लोग मन से सुन रहे हैं, बहुत अच्छा सुन रहे हैं, थोड़ा सा और जागृत करिएगा खुद को और मन से सुनिएगा और अच्छे से सुनिएगा। हमारे कुल के बड़े आदरणीय दादा ब्रजेंद्र अवस्थी जी को आप सभी ने सुना होगा। मुझे उनकी चार पंक्तियां याद आईं जब सर ने बात की कि आज़ादी लाने के लिए सिर्फ एक व्यक्ति जिम्मेदार नहीं था, एक व्यक्ति की मेहनत नहीं थी, इतने सारे क्रांतिकारियों ने मेहनत की, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, इतने सारे लोगों ने अपनी जान की बाजी लगाई, तब कहीं जाकर हमें आज़ादी नसीब हुई। तो उन्होंने एक बड़ी ही सुंदर सा एक आठ पंक्तियों में उन्होंने गांधी जी और चंद्रशेखर आजाद के बीच में एक कंपैरिजन किया उसे आपके बीच में रखना चाहता हूं और अगर स्वीकार हो जाए तो जोरदार समर्थन देकर इस कवि सम्मेलन की भली भांति शुरुआत कर दीजिएगा। इस निवेदन के साथ पंक्तियां निवेदन आपके बीच में रखता हूं कि गांधी ने धार एक धोती यश जोड़ा त्याग कहानी में, कि गांधी ने धार एक धोती यश जोड़ा त्याग कहानी में, तहमद में काटी उम्र चंद्रशेखर ने भरी जवानी में, और बकरी का पीकर दूध रोज गांधी जी कुछ तो खाते थे। एक बात और कहना चाहता हूं कि भारत माता के लिए जिसने भी अपना सर्वस्व लगा दिया, जिसने भी अपना बलिदान दिया, उस किसी भी व्यक्ति के बलिदान को स्वदेश यादव छोटा नहीं मानता। लेकिन जब कोई व्यक्ति आकर स्वदेश यादव से यह कहने लगे कि भारत माता को आजाद कराने के लिए सिर्फ और सिर्फ गांधी जी का हाथ था, तब इस बात को मैं नकारता हूं और तब पंक्तियां आप लोगों तक प्रेषित करता हूं कि गांधी ने धार एक धोती यश जोड़ा त्याग कहानी में, तहमद में काटी उम्र चंद्रशेखर ने भरी जवानी में, और बकरी का पीकर दूध रोज गांधी जी कुछ तो खाते थे, आजाद भाग्य से भुने चने भी कभी कभी ही पाते थे, और गांधी जी के बंदी गृह भी, कि गांधी जी के बंदी गृह भी महलों के अंदर होते थे, आजाद मौत की छाया में खंडहरों वनों में सोते थे, और गांधी मिमियाते रहे सदा, कि गांधी मिमियाते रहे सदा, वह करता सिंह निनाद रहा, गांधी गुलामी से मुक्त हुए, आजाद सदा आजाद रहा, गांधी गुलामी से मुक्त हुए, आजाद सदा आजाद रहा। बहुत बहुत धन्यवाद, इसी की अपेक्षा थी आपसे। और अब मैं बताना चाहता हूं कि जब कोई भी किसी भी त्योहार को, किसी भी जयंती को हम लोग मनाने के लिए जब एकत्रित होते हैं तो वहां पर कवियों को क्यों आमंत्रित किया जाता है, kavita की क्या जरूरत होती है और kavita कहां से kavita का प्रादुर्भाव होता है। हम लोगों को पता है कि कवि kavita लिखते हैं, लेकिन kavita के जो भाव होते हैं वो कहां से आते हैं। मैं चार पंक्तियों में परिभाषित करना चाहता हूं, बिल्कुल ताजी पंक्तियां हैं, मन से सुनिएगा, नहीं खानी नहीं है। पंक्तियां निवेदित करता हूं कि गरीबों पे होता अत्याचार देखकर जब भावना उमड़ती तो बनती है kavita. कि गरीबों पे होता अत्याचार देखकर जब भावना उमड़ती तो बनती है kavita. वो बेटियों की चीख व पुकार कर्ण द्वार पर शीशे सी पिघलती तो बनती है kavita. कि बेटियों की चीख व पुकार कर्ण द्वार पर शीशे सी पिघलती तो बनती है kavita. वो अन्याय के आगे कभी सर ना झुकाने वाली, कि अन्याय के आगे कभी सर ना झुकाने वाली भावना जो पलती तो बनती है kavita. कि अन्याय के आगे कभी सर ना झुकाने वाली भावना जो पलती तो बनती है kavita. और व्यक्ति व्यक्ति में विराजमान राष्ट्रभक्ति जब कंठ से निकलती तो बनती है kavita. व्यक्ति व्यक्ति में विराजमान राष्ट्रभक्ति जब कंठ से निकलती तो बनती है kavita.
और बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन अब मैं आपके बीच में एक ऐसे कवि को, ऐसे तेवर को यहाँ पर आमंत्रित करना चाहता हूं कि जिसकी आज सही मायनों में इस देश को आवश्यकता है, इस नई पीढ़ी को आवश्यकता है, मुझे आवश्यकता है और आपको आवश्यकता है। ऐसे तेवर का अगर कोई रचनाकार हमारे बीच में होता है तो वो होते हैं बड़े भैया एलेश अवस्थी जी, जो कि आगरा से हमारे बीच चलकर आए हैं। अब आगरा के नाम पे कुछ लोग डाउट में हो रहे होंगे, नहीं, लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इनका घर उसके आसपास भी नहीं है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि भैया वहां पे शिफ्ट ही तब हुए थे जब वो वहां से शिफ्ट कर लिया गया था। तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बहुत अच्छी अच्छी बातें आपके बीच में करेंगे। और एक और चीज है, इनके पास एक और पिटारा भी है, दूसरा वाला, जो कहीं ना कहीं आपको वो भी बहुत पसंद आएगा। और मैं चाहता हूं कि आप बहुत लंबी चौड़ी भूमिकाएं ना बनाते हुए एक जबरदस्त कवि को आपके बीच में यहां पर आमंत्रित करूं चार पंक्तियों के माध्यम से। मुझे कहीं आदरणीय दादा अर्जुन सिसोदिया जी की चार पंक्तियां याद आती हैं, उन पंक्तियों से भैया के आमंत्रण में पंक्तियां पढ़ता हूं और सीधे सीधे उन्हें माइक पर आमंत्रित करता हूं कि अगर हो प्यार के मौसम तो हम भी प्यार लिखेंगे, कि अगर हो प्यार के मौसम तो हम भी प्यार लिखेंगे, खनकती रेशमी पाजेब की झनकार लिखेंगे, मगर सरहद या संसद से इधर आए गरम झोंके, पिला कर लेखनी को खून हम अंगार लिखेंगे। एक बार दोनों हाथ ऊपर करके जोरदार तालियों से आमंत्रित करिएगा बड़े भैया एलिस अवस्थी जी को।
भविष्य के सुभाष चंद्र बोस और झांसी की रानियों को प्रणाम करता हूं। ताली नहीं बजाई आपने। आज की जो टीम है युवाओं की और जो सामने युवा बैठे हैं, चार पंक्तियों से प्रारंभ होता हूं। दरअसल मैं वीर रस का कवि हूं, लेकिन कुशल को सुनकर और कुशल को देखकर मुझे लालच आ गया है और दो चार पंक्तियां रखूंगा, फिर औकात पे आ जाऊं।
बिल्कुल, स्वागत, स्वागत है भैया, स्वागत।
तो लाहौर से रावलपिंडी तक, कुछ लोग तो इतने में प्रसन्न हो गए होंगे भैया, कुछ अच्छा कि लाहौर से रावलपिंडी तक केसरिया रंग चढ़ा देंगे,
क्या कहने,
शब्दों के तीरक मान चला यमराज से भेंट करा देंगे, और ले पाकिस्तान चुनौती है, तू एक बार मैदान में आ, अरे सेना तो दूर की बात, तुझे भारत के कभी हरा देंगे।
वाह क्या बात है भैया, जिंदाबाद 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 जिंदाबाद।
तो बुद्धि से अनठ हो न लठ सा उजड हो जी, शुद्ध सदाचारी सा प्रणेता आज चाहिए। क्या कहता है भारत सुनो कुछ भाई।
स्वागत भैया,
कि बुद्धि से अनट्ठ हो ना लठ सा उजड्ड हो जी। भारत में हालांकि ये सब पाए जाते हैं सर, रा-, भारतीय राजनीति में विविध विविध तरह के लोग पड़े हुए हैं। कि बुद्धि से अनट्ठ हो ना लठ सा उजड्ड हो जी, शुद्ध सदाचारी सा प्रणेता आज चाहिए।
स्वागत है, क्या बात,
और सबको दिखाए राह मोहना माया की चाह, देश ही क्यों विश्व का चहेता आज चाहिए। तो राम जैसा धैर्यवान, कृष्ण जैसा वीरवान, शुद्ध राजनीति का प्रणेता आज चाहिए। और पत्थरों की लीक हो विवेक का प्रतीक हो जी, नेताजी सुभाष जैसा नेता आज चाहिए।
क्या बात है, वाह क्या बात है।
पत्थरों
आपकी तालियां कमजोर हैं, इन तालियों का घनत्व तो बढ़ाइएगा।
तो भाल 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 को सजा के थालों में कपाल विकराल चाल महाकाल का ये भक्त आ गया सखे।
क्या बात है, क्या बात,
कि भाल को सजा के थाल में कपाल विकराल चाल महाकाल का ये भक्त आ गया सखे। और वज्र के समान वक्ष को किए हुए है आज धीर वीर बजरंग सख्त आ गया सखे। तो देख देख लालों के ललाट लाल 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 भारती के चक्षुओं में रक्त आ गया सखे।
क्या कहने,
तो बांसुरी को छोड़ के सुदर्शन उठा लो कृष्ण, पापियों से युद्ध का है वक्त आ गया सखे।
क्या कहने, क्या कहने, वाह क्या कहने।
छोड़ के बांसुरी को छोड़ के सुदर्शन उठा लो कृष्ण, पापियों से युद्ध का है वक्त आ गया सखे। मैं अब थोड़ा सा दूसरे
सो बिल्कुल भैया, बिल्कुल बिल्कुल,
कि तुमसे बिछड़े वो सब सुनाऊंगा जो आप सुनना चाहते हैं, और उसके बाद वो जो आपको सुनना चाहिए बहुत सूक्ष्म सुन थोड़ा थोड़ा सा। कि तुमसे बिछड़े तो सूखे सजर बन गए, तुमसे बिछड़े तो सूखे सजर बन गए, इतने टूटे कि फिर खंडहर बन गए। और तुम दिसंबर की ठंडी सुबह बन गई, हम मई जून की दोपहर बन गए, हम मई जून की दोपहर बन गए।
क्या बात है, क्या बात है, वाह क्या बात है भैया,
तो प्रेम का पुष्प दिल में खिला दो प्रिय, ना मोहब्बत का ऐसा सिला दो प्रिय। गर पिला ना सको जाम अधरों से तुम, कम से कम एक कॉफी पिला दो प्रिय।
क्या बात है भैया, वाह क्या बात है, क्या बात है, वाह।
ये कहाँ चले गए?
आ रहे हैं भैया अब।
चलिए मैं समय तो हो गया, हाँ मैं समझ गया।
प्राकृतिक पीड़ा थी उन्हें।
मैं प्रारंभ होता हूँ जिसलिए मुझे यहाँ बुलाया गया है, और आप सब लोगों से चाहता हूँ कि मेरा साथ दें और आइए भारत वंदना करें, देश की वंदना करें। सर को प्रणाम करता हूँ। तो संध्या के सम मुरझाओ मत, ऊषा जैसी शोभा लाओ, हम्म, क्यों मौन खड़े हो मित्र कहो, मुखमंडल पर आभा लाओ, तो वाणी में अविरल जोश जगे, धमनी में रक्त प्रवाह बढ़े, कर तल ध्वनि से टंकार उठे, शब्दों में नव उत्साह गढ़े। तो कश्मीर से लेकर केरल तक, अरुणाचल से गुजरात तलक, सर्दी गर्मी बारिश आंधी में सावधान दिन रात तलक, वर्दी पहने सीना ताने, निज हाथों में संगीन लिए, जल में थल में हिम मरुथल में विद्याद्वित युद्ध प्रवीण लिए।
क्या कहने, क्या कहने,
जब सैनिक हैं सीमाओं पर, जब प्रहरी है सीमाओं पर, तब हो करके निर्भय बोलो, और अब दोनों हाथ उठा करके भारत माता की जय बोलो।
क्या बात है, वाह, क्या बात है, वाह,
जुड़िएगा सब लोग, आप इस कवि सम्मेलन को महोत्सव में बदलिएगा कि संध्या के सम मुरझाओ मत, ऊषा जैसी शोभा लाओ, क्यों मौन खड़े हो मित्र कहो, मुखमंडल पर आभा लाओ, वाणी में अविरल जोश जगे, धमनी में रक्त प्रवाह बढ़े, कर तल ध्वनि से टंकार उठे, शब्दों में नव उत्साह गढ़े।
क्या बात,
कश्मीर से लेकर केरल तक, अरुणाचल से गुजरात तलक, सर्दी गर्मी बारिश आंधी में सावधान दिन रात तलक, वर्दी पहने सीना ताने, निज हाथों में संगीन लिए, जल में थल में हिम मरुथल में विद्याद्वित युद्ध प्रवीण लिए। जब सैनिक है सीमाओं पर, तब हो करके निर्भय बोलो, अब दोनों हाथ उठा करके भारत माता की जय।
क्या कहने, वाह, क्या बात है, वाह, जय बोलो जय,
ओ जय जय बोलो, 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 जय जय बोलो।
क्या बात है, वाह भैया।
असलम भाई जी अगर हो कहीं तो हाथ उठा दें थोड़ा सा, मैं उन्हें देख नहीं पा रहा हूँ।
असलम भैया उधर हैं।
मैं प्रणाम करता हूँ भैया आपको, मैं प्रणाम करता हूँ आपको जिस तरह से आपने हमारी सेवा की है। मैं ये पंक्ति आपको सौंपता हूँ
क्या बात है, वाह।
कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब जाति धर्म आभासी है, कुछ नहीं है सर, सब, सब सनातनी हैं। कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब जाति धर्म आभासी हैं, केवल इतना है सत्य सुनो हम सब भारत के वासी हैं। केवल इतना है सत्य सुनो हम सब भारत के वासी हैं। बलिदान दिया है प्राणों का। सर ऐसे नहीं आई है आजादी, आपने बहुत विस्तार से बताया, हजारों लाखों लाल कुर्बान हुए हैं तभी आजादी आई है। और सर आज भी प्रत्येक दिन कोई ना कोई लाल तिरंगे में लिपट कर आता है तभी आजादी बची हुई है।
क्या कहने भैया, क्या कहने, क्या टिप्पणी है, वाह, बहुत बड़ी बात।
तो बलिदान दिया है प्राणों का, बलिदान दिया है प्राणों का, तब मानचित्र यह खींचा है, वीरों ने अपनी रक्त सुधा से इस धरती को सींचा है। हुंकार भरो ऐसी झंकृत, हुंकार भरो ऐसी झंकृत, होकर देवालय तक पहुंचे, दक्षिण में हिंद महासागर, उत्तर में हिमालय तक पहुंचे। गुरुद्वारे के गुंबद गूंजे, मस्जिद की मीनारें गूंज उठे, गुरुद्वारे के गुंबद गूंजे, मंदिर की दीवारें गूंज उठे, गिरजाघर के घंटे गूंजे, मस्जिद की मीनारें गूंज उठे। गांधी नेहरू आजाद भगत, बंकिम सुभाष अब्दुल कलाम, मंगल पांडे अब्दुल हमीद गाते फिरते थे सुबह शाम।
क्या बात है, वाह,
दिनकर की रश्मि रथी पढ़ लो, जयशंकर की भारती पढ़ो, बिस्मिल की सरफरोश बांचो या फिर मेरी आरती पढ़ो। अक्षर अक्षर गांडीवों की टंकार सुनाई देगी जी, केवल भारत माता की जय जयकार सुनाई देगी जी, केवल भारत माता जय जयकार सुनाई देगी जी।
क्या बात है भैया, वाह,
धरती अंबर अंबर धरती, धरती अंबर सब बोल रहे, धरती अंबर सब बोल रहे, फिर कैसा है संशय बोलो। अब दोनों, अब दोनों, अब दोनों, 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 दोनों हाथ उठा करके भारत माता की जय बोलो, भारत माता की जय बोलो, भारत माता की जय बोलो, भारत माता की।
क्या बात है, वाह। की जय बोलो जिंदाबाद, की जय बोलो भारत माता की जय बोलो, भारत माता की जय बोलो, जिंदाबाद।
इस सदन में खड़े होकर कहीं कोई अहले सबस्थी भारत माता की जय बुलवा रहा है और आप लोग अगर भारत माता की जय बोल रहे हैं, जिसके कारण बोल रहे हैं, वो क्या कहते हैं? गद्य संवाद बहुत कम करूंगा। वो क्या कहते हैं सुनिए भैया।
स्वागत है भैया, स्वागत।
कि चाहे शरीर से रिस जाए इस खून का कतरा कतरा भी, चाहे जीवन भर बना रहे तोपों का बम का खतरा भी, चाहे अनुबंध बिखर जाए जीवन की कठिन परीक्षा के, चाहे प्रतिक्षण काटना पड़े गमगीन सहारे भिक्षा के, चाहे शरीर निर्जन होकर वसुधा पर आज बिखर जाए, चाहे यह मस्तक भी गर्दन से कटकर नीचे गिर जाए, चाहे पत्नी के माथे पर शोभित सिंदूर चला जाए, चाहे एक बूढ़ी माता की आंखों का नूर चला जाए, जो आतंकी उन्मादी हैं उन सब की खाल उतारेंगे, इसके सर वाली क्यारी में अब विषधर ना फुंकारेंगे।
क्या बात है, वाह, जिंदाबाद, क्या बात है, वाह,
तो स्वानों की जिह्वा खींचेंगे, सर्पों के दंश तोड़ देंगे, कुटिलों की आंखें फोड़ेंगे, गिद्धों के पंख मोड़ देंगे। यह सच है धर्म संप्रदायों जातियों में बटकर रहते हैं, लेकिन हम सवा अरब भारत वासी यह मिलकर कहते हैं। क्या कहते हैं? कि हम जिए जिए या मरे मगर, मेरा साथ देना, कि हम जिए जिए या मरे मगर, हम रहे रहे ना रहे मगर, यह देश रहे आबाद। सब लोग मिलके कि हम जिए जिए या मरे मगर, हम रहे रहे या रहे मगर, यह देश रहे आबाद।
क्या बात है भैया, क्या बात है, वाह।
हिंदुस्तान जिंदाबाद, ओ हिंदुस्तान जिंदाबाद, ओ हिंदुस्तान जिंदाबाद, ओ हिंदुस्तान जिंदाबाद।
जिंदाबाद, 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 आन जिंदाबाद, दोस्तान जिंदाबाद।
हमने बिना फिर किसी गद्य संवाद के हमने माँ सरस्वती की आराधना की, माँ सरस्वती की आरती की, इस उद्देश्य के साथ कि हमें वैभव प्राप्त हो सके, हमें ज्ञान प्राप्त हो सके। हमने माँ लक्ष्मी की आराधना की कि हमें धन धान्य से परिपूर्ण हो सके। हमने माँ दुर्गा की आराधना की, हमें हमें शक्ति और बल मिल सके। आइए आज माँ भारती की आरती उतारें, आज माँ भारती की आराधना करें। सर कुछ पाने के लिए नहीं है, अपितु हमें जब भारती ने जो कुछ दिया है उसका एक कण, उसका एक क्षण चुकाने के लिए।
स्वागत भैया, स्वागत, स्वागत।
हम्म, मैं चाहता हूं कि अब एक बार केवल पांच मिनट मुझे आप अपने दे दें, केवल पांच मिनट मांगता हूं, सभी, सभी अपने भाइयों से, अपनी बहनों से सिर्फ पांच मिनट मांगता हूं। कि नमामि साधु रक्षिणी। मैं पढ़े लिखों के मध्य कविता पढ़ रहा हूं, किसी मेले दशहरे में नहीं पढ़ रहा हूं आप सबका, क्योंकि आप, मैं जानता हूं कि आप, आप ही भविष्य के सुभाष चंद्र बोस हैं, आप ही कभी जेएनयू, इसरो और नासा में कार्य करेंगे।
कि नमामि साधु रक्षिणी, नमामि शत्रुभक्षिणी, नमामि सिंधुहारिणी, नमामि शैलधारिणी, नमामि सिंहरूपिणी, नमामि श्रीनिरूपिणी, नमामि मातु जानवी, नमामि मातु वैभवी, नमामि वज्रवाहिनी, नमामि मोक्षदायिनी, नमामि भक्तिवत्सला, नमामि शस्य श्यामला, सुधीतिशील शीतला, सुदीप्त सिद्धि संचला, सुहासिनी सुभासिनी, सुरम्य सौम्य सोहिनी। हम्म।
क्या कहने भैया, वाह।
तो प्रकट्य हो प्रत्यक्ष नित्य। मैं अपनी भारत मां की महिमा कह रहा हूं कि प्रकट्य हो प्रत्यक्ष नित्य, प्रकृति उतारती मां भारती की आरती, मां भारती की आरती। एक बार पुनः आप सबकी तालियां इस पूरी पांच मिनट की कविता के साथ मेरे साथ साथ। माँ भारती की आरती, माँ भारती की आरती, माँ भारती की आरती, माँ भारती की आरती। नमामि साधु रक्षिणी, नमामि शत्रु भक्षिणी, नमामि सिंधुहारिणी, नमामि शैलधारिणी, नमामि सिंहरूपिणी, नमामि श्री निरूपिणी, नमामि मातु जानवी, नमामि मातु वैभवी, नमामि वज्रवाहिनी, नमामि मोक्षदायिनी, नमामि भक्तिवत्सला, नमामि शस्य श्यामला, सुधीति शील शीतला, सुदीप्त सिद्धि संचला, सुहासिनी सुभासिनी, सुरम्य सौम्य सोहिनी। प्रकट्य हो प्रत्यक्ष नित्य प्रकृति उतारती, माँ भारती की आरती, माँ भारती की आरती, माँ भारती, माँ भारती, माँ भारती की आरती। निकल रहा है शब्द कंठ से विलिप्त वाह सा, विचर रहा है धमनियों में रक्त के प्रवाह सा, कि आर्द्रता प्रलिप्त हो कि रश्मि मार तंड की, या उष्णता की उग्रता लिए हुए प्रचंड की, अगण्य से नगण्य तक, प्रपात से अरण्य तक, व्योम की विशालता या भूमि की महानता, अनादिता अदम्यता अखंडता उच्चारती, माँ भारती की आरती, माँ भारती की आरती, माँ भारती की आरती, माँ भारती की आरती।
जिंदाबाद भैया, जिंदाबाद, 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 बहुत शानदार।
कि तुंग हिम शिखर सजा है भारती के भाल पर। अंतिम पंक्तियां पढ़कर विदा होता हूं।
कि तुंग हिम शिखर सजा है भारती के भाल पर, कि स्वर्ण शम पखेर उड़ रहे हैं डाल डाल पर, कि प्रेम की परंपरा प्रलिप्त परमानंद की, ये भूमि है भरत अशोक और विवेकानंद की, ये ज्ञानियों के और तपस्वियों के होश खो गए, बड़े बड़े ऋषि मुनि भी लोट पोट हो गए, कि देवियां भी सा चरित्र होने आई हैं। ये छोटा सा कवि अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी पंक्तियां कहने जा रहा है।
स्वागत भैया, स्वागत।
इससे ज्यादा मैं और कुछ नहीं लिख सकूंगा अपनी मातृभूमि के लिए। कि देवियां भी देवियां भी देव, एक बार सब लोग जुड़ जाइए। कि देवियां भी देवियां भी देवियां भी देवियां, कि देवियां भी सा चरित्र होने आई हैं, कि देवियां भी सा चरित्र होने आई हैं, यहाँ स्वयं भगीरथी पवित्र होने आई है, यहाँ स्वयं पवित्र होने आई है।
क्या बात है भैया, वाह, जिंदाबाद,
कि पल्लवित वसुंधरा पे नित सुधा बरस रहा, यहाँ स्वयं विधाता जन्म लेने को तरस रहा। विशाल सिंधु संधिहा, विशाल सिंधु संधि खुद चरण कमल पखारती, माँ भारती की आरती, माँ भारती की आरती, माँ भारती, माँ भारती, माँ भारती की आरती।
क्या बात है, वाह। माँ भारती की आरती, आरती की
जय हिंद।
बड़े भैया बड़े ही अच्छे व्यक्ति हैं, कवि कविता वगैरह तो अलग की चीज़ें हैं, इसके अलावा भी भैया से काफ़ी समय से मेरा परिचय है। और अभी भैया सरकारी स्कूल में मास्टर हैं, मैं कोशिश कर रहा हूं लेकिन बन नहीं पा रहा हूं। तो इससे पहले क्या हुआ, बड़े भैया मेरे साथ नौकरी की तलाश में घूमा करते थे। अब एक वाकया बताता हूं, अगर कहीं आनंद आ जाए तो फिर बताइएगा। एक बार क्या हुआ, मैं और बड़े भैया एक प्राइवेट कंपनी में चले गए इंटरव्यू देने। अब जब इंटरव्यू देने गए तो पहला नंबर मेरा लगा सर, और इंटरव्यूअर ने मेरे से सवाल किया, बोला कि बताओ हमारे देश के प्रधानमंत्री का क्या नाम है। मैंने कहा कि सर विश्वविख्यात आदरणीय श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी। उसने कहा बहुत अच्छा, अच्छा ये बताओ कि हमारा देश आजाद कब हुआ? मैंने कहा सर कोशिश तो अठारह सौ सत्तावन में ही प्रारंभ हो गई थी, लेकिन नब्बे वर्षों के लंबे संघर्ष के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में जाकर हमें सफलता हाथ लगी और इसमें हमारे कुछ एक पड़ोसियों का भी सहयोग रहा। सर ने कहा बहुत अच्छा, अच्छा ये बताओ कि चांद पे पानी है या नहीं? मैं कहा सर साइंस तो मान चुकी है, लेकिन अभी रिसर्च चल रही है, जैसे ही पता लगेगा आपको बता दिया जाएगा। सर ने कहा ठीक है। अब अगले कैंडिडेट को बुलाया गया और अगला नंबर तुक्के से बड़े भैया का था। अब भैया समझदार तो हैं ही, ऊपर से कवि हैं, इन्होंने बाहर ही मेरे से पूछ लिया कि स्वदेश भाई क्या क्या पूछा था। मैंने कहा भैया अब इतने से टाइम में क्या बताऊं, पहला पूछे ये बता देना, दूसरा पूछे ये बता देना, तीसरा पूछे ये बता देना। भैया फुल कॉन्फिडेंस में अंदर चले गए। अब भाई साहब अंदर जाके देखा तो आपका जो इंटरव्यूअर था वो मेवाड़ का था, उसने सवाल बदल दिए। अब आनंद लीजिएगा, उसने सबसे पहले भैया से क्वेश्चन किया बोले, बताओ तुम्हारा नाम क्या है? भैया ने फुल कॉन्फिडेंस में उत्तर दिया, बोले, विश्वविख्यात आदरणीय श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी। इंटर, अरे नहीं, ताली वाली बात तो अभी आ रही है। इंटरव्यूअर ने सोचा कि रिज्यूम पे तो एलिस अवस्थी लिखा हुआ है, हो सकता है घर का नाम हो, कोई बात नहीं। उसने अगला सवाल किया, बोला ये बताइए कि आपका जन्म कब हुआ? भैया ने फुल कॉन्फिडेंस में उत्तर दिया, बोले सर कोशिश तो अठारह सौ सत्तावन में ही प्रारंभ हो गई थी, लेकिन नब्बे वर्षों के लंबे संघर्ष के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में जाकर सफलता हाथ लगी, और इसमें हमारे पड़ोसियों का भी सहयोग रहा। इंटरव्यूअर ने पूछा कि भाई साहब पागल वागल तो नहीं हो? बोले सर साइंस तो मान चुकी है, लेकिन अभी रिसर्च चल रही है, जैसे ही बता, जैसे ही पता लग जाएगा तो आपको बता दिया जाएगा। तो भैया हर जगह ही कमाल करते हैं, आज मंच पे आके भी भैया ने कमाल कर दिया। लेकिन ये सब तो हंसी मजाक की बातें हैं। बड़े भैया ने बहुत ही शानदार काव्य पाठ किया, जिसका परिचय इस बात से भी मिल गया कि आप लोगों का जो सामने समर्थन था और जितने मन से आप लोगों ने सुना, तो उतना समर्थन कोई, कोई भी व्यक्ति अच्छी kavita को ही दे सकता है। मैं भैया को बधाई देना चाहता हूं और चाहता हूं कि इस क्रम को आगे बढ़ाया जाए। उससे पहले मुझे एक बात याद आती है, बड़े भैया बैठे हुए हैं, प्रतीक गुप्ता जी, ये काइट कॉलेज से आपके बीच में आए, प्रोफेसर हैं वहां पे। लेकिन इनकी एक खासियत और है कि ये महिलाओं का बहुत सम्मान करते हैं और लेडीज फर्स्ट की पॉलिसी में बहुत ज्यादा ये बिलीव करते हैं। हुआ क्या, एक बार इनके घर में चोर घुस गया। अब चोर ने चोरी वोरी सारी कर ली, उसके बाद आके इन्हें उठाने लगा। ये वैसे तो पहले से ही जगे हुए थे, लेकिन बोले भाई तूने सारा सामान तो लूट लिया, अब उठा क्यों रहा है? बोला तुम्हारा मर्डर करूंगा। बोला मर्डर किस लिए? बोला इससे खौफ बना रहता है। तो भैया ने तुरंत ही अपना कवियों वाला दिमाग चलाया और बराबर से भाभी जी को उठा के आगे कर दिया, बोले लेडीज फर्स्ट। अब भाई साहब आगे की बात सुनो, चोर ने भाभी जी से नाम पूछा तो भाभी जी ने कहा कि मेरा नाम है शकुंतला। चोर बेचारा भावुक हो गया और बोला कि मैं शकुंतला नाम की किसी भी महिला को नहीं मारता, क्योंकि मेरी मां का नाम भी शकुंतला है। और दोबारा से चाकू लेके भैया की तरफ ही आगे बढ़ा और बोला मर्डर तो आज तुम्हारा ही करके जाऊंगा। तो कहीं भैया का उत्तर आप लोगों तक पहुंच जाए तो एक बार इनके मन के लिए, इन्हें आमंत्रित करने के लिए यहां पर तालियां बजा दीजिएगा। बड़े भैया ने उत्तर दिया कि चोर भाई तू चाहे तो चाकू तो मुझे एक की जगह दस मार लियो, लेकिन तुझे एक बात बता दूं कि मेरा बस नाम ही प्रतीक गुप्ता है, नहीं तो मोहल्ले वाले प्यार से कहते मुझे भी शकुंतला शकुंतला ही।
मैं चाहता हूं कि भैया को आपके बीच में आमंत्रित करूं और जो आप ठहाके लगा रहे हैं इन्हें पहाड़ के समान और ऊपर लेकर बड़े भैया जाएं। भैया के सम्मान में, भैया के आमंत्रण में चार पंक्तियां पढ़े देता हूं कि अपने जख्मों का भी आईना बनाया हमने, कि अपने जख्मों का भी आईना बनाया हमने, आपको हंसता हुआ चेहरा दिखाने के लिए। और अगली पंक्ति पर भैया के सम्मान में बड़े कवि के लिए बड़ी तालियों के साथ आमंत्रित करिएगा कि अपनी, अपने घावों का भी आईना बनाया हमने, आपको हंसता हुआ चेहरा दिखाने के लिए। और इतना आसान नहीं होता खुद का तमाशा करना, कलेजा चाहिए औरों को हंसाने के लिए। एक बार जोरदार तालियों से बड़े भैया को आमंत्रित करिएगा, बड़े भैया प्रतीक गुप्ता जी।
मैं काइट कॉलेज से आपके बीच में आया हूँ। मुरादनगर में आप जानते होंगे काइट कॉलेज है, वहाँ एमबीए को पढ़ाता हूँ। और बताना ज़रूरी है, मैंने मैडम को भी बताया, सर भी बैठे थे, सर गायब हो गए इस समय, सर भी जानते हैं। मात्र 18 सालों से अध्यापन क्षेत्र में हूँ, क्योंकि छोटी उम्र में इतना हंसी गुल नहीं खिलता, कि छोटी उम्र में इतना हंसी गुल नहीं खिलता, अपवाद हूँ मैं मुझसा कभी यूं नहीं मिलता, और संतूर से नहाता हूँ मैं सांझ सवेरे, त्वचा से मेरी उम्र का पता नहीं चलता।
क्या बात, जिंदाबाद जिंदाबाद
बताना ज़रूरी है।
जिंदाबाद।
और खुल के ताली बजवाएंगे साहब। सर मैं बहुत डर गया जब आप व्याख्यान दे रहे थे ना यहाँ पे, आपने कहा क्लास चल रही थी, प्रोफेसर अपशब्द कह रहे थे, तो बच्चे ने खड़े होकर थप्पड़ मार दिया। अब मैं समझ में नहीं आ रहा, अगला बोले जा रहा है ये टीचर है, प्रोफेसर हैं, अब मैंने कोई लड़का ना खड़ा हो जावे। मैं प्रणाम करता हूँ साहब। और स्वदेश, मैं आपको बधाई देता हूँ, आपने इस पूरे मंच को आपने बताया कि साहब ये ऐसे आए हैं, और वो आप बता रहे थे गुफा है, वो बता रहे डेरा प्रमुख है। जिंदगी में पहली बार बिना हनीप्रीत वाला डेरा प्रमुख देख रहा हूँ। ताली बजाओ भाई साहब जोरदार इनके लिए। मैं सारी बात करूंगा, लेकिन पहले चार पंक्ति उन पावन चरणों में रखना चाहता हूं जिनकी वजह से आज हम यहाँ पर एकत्रित हुए हैं, वो सुभाष चंद्र बोस जी। क्योंकि सर सारी बात आपने कह दी, मुझे डर लग रहा था कि सारी बात आप ऐसी कहते हैं तो कवियों को बुलाया क्यों है आपने। सारी बात आपने कह दी, फिर भी चार पंक्ति देने का मेरा दायित्व बनता है, मैं वो दायित्व देने की कोशिश करता हूँ और आपका आशीर्वाद मिला। अब छोड़ दो, फोन में कुछ नहीं रखा हुआ, सब यहीं पर है। जब ओरिजिनल माल सामने हो तो नकली छोड़ देना चाहिए।
आपके
कि कुछ मन की सुना जाऊं, आज मन है ये मेरा कि कुछ कुछ बड़े भाई साहब आपका आशीर्वाद मिले। इला जी बात करता हूँ मैं, मेरे बड़े भाई, मेरे बड़े मित्र चेतन आनंद जी यहाँ पर होते हैं, मैं उनको प्रणाम करता हूँ। वो कितने बड़े कद के कवि हैं हम अच्छी तरह जानते हैं। ये सर आपका सौभाग्य है कि इतनी बड़ी शख्सियत आपके यहाँ पर कार्यरत है, मैं बहुत प्रणाम करता हूँ।
और आपके सम्मान की तालियां हैं। मैं चार पंक्ति रखना चाहता हूं कि कुछ मन की सुना जाऊं, आज मन है ये मेरा, कि कुछ मन की सुना जाऊं, आज मन है ये मेरा, और नेताजी की वजह से ही चमन है ये मेरा। कि कुछ मन की सुना जाऊं, आज मन है ये मेरा, और नेताजी की वजह से ही चमन है ये मेरा। और देश को समझाया मिलती आज़ादी ये कैसे, कि देश को, देश को समझाया मिलती आज़ादी ये कैसे, ऐसे सुभाष बोस को नमन है ये मेरा, ऐसे सुभाष बोस को नमन है ये मेरा। सारी बात आप कर चुके हैं सर, मैं तो हास्य व्यंग्य का कवि हूँ, कुछ हंसाने की कोशिश करूँगा, कुछ जगाने की कोशिश करूँगा। चार पंक्ति से मैं शुरुआत करना चाहता हूँ कि हंसाता हूँ, हंसाता हूँ कि गम सबके देखकर रह नहीं सकता, कि हंसाता हूँ कि गम सबके देखकर रह नहीं सकता, कसता हूँ व्यंग क्योंकि बुराई सह नहीं सकता, मगर मजबूरियाँ मेरी भी शायद कुछ तो होती हैं, अब हर बात लफ्ज़ों में तो मैं भी कह नहीं सकता, अब हर बात। आपने इन पंक्तियों पर ताली बजाई, इसका मतलब लगता है कि आप वाकई में पढ़े लिखे लोग हैं। सर दिक्कत क्या हो रही है, मैं देख रहा हूँ जूस वाले का बेटा आईएएस ऑफिसर बन गया, खबर आ रही है। ऑटो वाले का बेटा पुलिस ऑफिसर बन गया। वो बता रहे साहब वो कोई भिखारी था, उसका लड़का था, वो पढ़ लिख के भाई साहब वो प्रोफेसर बन गया। वो दुनिया भर में सारे ऐसे बन रहे हैं, तो मेवाड़ में बच्चे कर क्या रहे हैं? ताली बजाओ भाई साहब इस बात के लिए। सब यही बात हो रही, क्यों मुझे बात इसलिए कहनी पड़ती है सर, क्योंकि जब मेवाड़ में तो फिर भी जब मैंने चारों ओर देखा तो आपने कहीं महापुरुषों के फोटो लगा रखे हैं। मैं ये बात तब कहने की कोशिश करता हूँ क्योंकि मैं टीचर हूँ, मैं जानता हूँ जब मेवाड़ में चारों ओर ऐसे महान व्यक्तित्व के फोटो लगे होते तो कहीं ना कहीं इनके संस्कार हमारे अंदर आते हैं, वरना किसी भी कॉलेज को जेएनयू बनने में देर नहीं लगती।
क्या बात है भैया, वाह, क्या बात है, वाह, जिंदाबाद, जिंदाबाद, क्या टिप्पणी है, वाह,
जेएनयू, अगर मेरी टिप्पणी ठीक हो मैडम, अगर मेरी टिप्पणी ठीक हो, जेएनयू में जिन लड़कियों से अपने कपड़े नहीं संभल रहे वो देश संभालने की बात कर रही हैं, वो लड़के जिनकी पैंट कमर से नीचे जा रही है वो देश को ऊपर लेके जाने की बात करते हैं, तब मुझे शर्म आती है।
जिंदाबाद, क्या बात है भैया, वाह, जिंदाबाद, क्या टिप्पणी है, वाह।
मैं बात केवल आपने कहा इस वजह से बात करता हूँ। मैं, मैं बहुत सारी बात करूं सर, लेकिन सर इस देश में सम्मान मिलना बहुत ज़रूरी है। मुझे आज बहुत सम्मान मिला। क्या सम्मान मिला भाई साहब? मैं तो मेरठ से आ रहा था, मुरादनगर कॉलेज में रुका, फिर मैंने सुदेश को फ़ोन किया, मैंने कहा भैया कहाँ आना है? बोले जी मेवाड़ा में आना है। मैंने कहा जी भाई मुझे तो मेवाड़ वेवाड़ा नहीं पता कहाँ पर आना है। बोले आसान है। बोले कैसे? बोले मोहन नगर तक पहुँच जाना, फिर मोहन नगर के पास में कोई मेवाड़ का बच्चा मिल जाएगा, बता देगा। मैंने कहा भैया इतना ही आसान है। मैं बस ताली रोक के रखो भाई साहब, ताली विस्फोट जैसा होना चाहिए। जब मेरी बात खत्म है बताता हूँ। चेयरमैन साहब क्या बात हुई साहब? साहब मैं तो जैसे तैसे मोहन नगर पहुँच गया, गाड़ी उठाई पहुँच गया। मैंने देखा, मैंने देखा भैया ऐसे कपड़े में कौन लड़का खड़ा हुआ है, एक लड़का मिल गया मुझे। मैंने भाई मेवाड़ का बच्चा दिख रहा है, मैंने यहाँ हो बेटा, हाँ। मैंने कहा भैया एक काम करो। बोले जी क्या? मैंने कहा भैया मुझे मेवाड़ जाना है। तो बोला जाओ।
मैंने भाई रास्ता बता, तो बोले सीधी सीधी बात करो ना, अंग्रेजी क्यों झाड़ रहे हो? मैंने भाई अब समझ में आ गया। बोले आगे, बोले काम करो। बोले क्या? बोले रास्ता जा रहा है। बोले जा रहा है। बोले पकड़ लो। मैंने पकड़ लिया। बोले रास्ते पे आगे जाना। मैंने कि चले गए। बोले आगे जाके तीन गलियां आएंगी। मैंने कहा जी आ गई। बोले दो छोड़ देना, तीसरी पकड़ लेना। मैंने भाई पकड़ ली। बोले गली के अंदर जाना। मैंने कि चले गए। बोले आगे जाके तीन मकान आएंगे। मैंने कहा आ गए। बोले दो छोड़ देना, तीसरा पकड़ लेना। मैंने भाई पकड़ लिया। बोले मकान के अंदर जाना। मैंने कि चले गए। बोले मकान के अंदर होंगे तीन कमरे। मैंने कहा है। बोले दो छोड़ देना, तीसरा पकड़ लेना। मैंने भैया पकड़ लिया। बोले कमरे के अंदर जाना। मैंने कहा चले गए। बोले उस कमरे के अंदर बैठे होंगे माननीय चेयरमैन साहब। मैंने कहा बैठे हैं। बोले उन्हीं के सर पर हाथ रख के कसम खा के कह रहा हूं, मुझे नहीं पता मेवाड़ कहाँ है। सर मैं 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 प्रणाम करता हूं साहब, मैं तो ओरिजिनल आदमी हूं, मैं क्या करूं, मैं सीधी बात करूं। सर चेयरमैन साहब आपने बच्चे सही तैयार करें। और अच्छा मैं बताऊं, अगर सम्मान यहां तक होता तो भी कोई दिक्कत नहीं, मैं बात नहीं करता। असली सम्मान तो मेरा मेवाड़ के गेट पे हुआ। वो असलम भाई वो मिलने आ रहे थे, फोन करा भैया आ जाओ लेने के लिए, कुछ कर लो। इससे पहले हम खड़े हुए, एक भिखारी मिल गया, मुझे कहता भाई सब देखना, मैं कहता इधर आओ। मैंने मैं बोला हाँ, दो रुपये निकालो। <laughs> मैंने हम लेने आए देने आए। बोले दो रुपये निकालो, दो रुपये। मैंने तो मेवाड़ का लग रहा। मैंने कहा करेगा क्या? बोला चाय पीऊंगा चाय। सर दया आ गई। मैंने कहा मेरे हिंदुस्तान के भिखारी, मेरे गाजियाबाद के भिखारी, क्या दो रुपये में चाय आती है क्या? मैंने कहा भाई चाय मांगनी है तो पाँच रुपये मांग, पाँच रुपये। और उस भिखारी का जवाब सुनना, और आपको लगे कि वो एक सही भिखारी का जवाब था तो अपने हाथ खोलना। उस भिखारी ने कहा कि साहब मांगने को तो मैं आपसे चाय के दस रुपये मांग सकता हूँ, मांगने को तो मैं आपसे कॉफ़ी के बीस रुपये मांग सकता हूँ, पर मैं आदमी की औकात देख कर मांगता हूँ। साला दस हज़ार रुपये का सूट पहन लिया पर वैल्यू नहीं बनती। एक बार ताली वाली ढंग से खोलो तो मैं आगे बात करूंगा साहब। सलाम करता हूँ। नहीं मैं क्या बात करूं साहब, सम्मान करना पड़ता है सर। जो मंच पर बैठे हैं मैं उनका सम्मान करता हूं, जो मंच के नीचे बैठे हैं मैं उनका सम्मान करता हूं, जो मंच के ऊपर बैठे पर उन्हें नीचे बैठना चाहिए था मैं उनका सम्मान करता हूँ, जो नीचे बैठे हैं पर उन्हें ऊपर बैठना चाहिए था मैं उनका सम्मान करता हूँ, जो दो सोफे पर दो लोग बैठे हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ, जो दो की सीट पर अकेले बैठे हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ, जो कुर्सियाँ छोड़ के बैठे हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ, जो बिना कुर्सी छोड़े बैठे हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ, जो लड़के लड़कों में बैठे हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ, जो लड़कियाँ लड़कियों में बैठी हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ, जो लड़कों में लड़कियाँ फंसी हुई बैठी हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ।
जो लड़कियों में एक लड़का फंसा बैठा है मैं उनका सम्मान करता हूँ। जो पहली पंक्ति में बाहुबली बैठे हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ। जो दूसरी पंक्ति में कटप्पा बैठे हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ। जो सुभाष चंद्र बोस जी का सम्मान करते हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ। जो केवल वैलेंटाइन डे का इंतजार करते हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ। जिनका हर जगह सम्मान होता हो मैं उनका सम्मान करता हूँ। जो केवल अपनी गर्लफ्रेंड का सम्मान करते हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ। जो औरों की गर्लफ्रेंड का सम्मान करते हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ। जो ओ कर रहे हैं मैं उनका सम्मान कर रहा हूँ। जो कोई ओ नहीं कर रहे मैं उनका सम्मान करता हूँ। जिनका कहीं सम्मान ना होता हो मैं उनका सम्मान करता हूँ। जिनका हर जगह सम्मान होता हो मैं उनका सम्मान करता हूँ। जो लोग सुबह सवेरे अपने आप को अपने शीशे में देखकर अपना अपमान करना उचित समझे मैं उनका सम्मान करता हूँ। इसका मतलब मैं आए हर इंसान का चुन चुन के सम्मान करता हूँ। और अगर आपको लगे मैंने आपका सही सम्मान किया है, एक बार ताली बजा के मेरा सम्मान करें। सर, मैडम आप मुझे ऐसे क्यों देख रही हो? मैं मैं चार पंक्ति रख दूंगा सर, ताली बजाओ, मैं पंक्ति रखना चाहता हूँ। सर मुझे तो जो दिखता है मैं तो वो लिखता हूँ, तो मैं वैसे सुनाता हूँ। मैडम ने मुझे बहुत प्यार से देखा, मैं चार पंक्ति रखना चाहता हूँ आपके लिए। और ताली रोक के रखना, चौथी पंक्ति में मैं ताली का हकदार बनता हूँ, मैं रखना चाहता हूँ। मैं तो सीधा हूँ, कभी ना किसी से लड़ता हूँ। इतना सीधा अगर आपको मिल जावे तो अपनी जायदाद मेरे नाम कर देना, तब बात कहता हूँ। मैं तो सीधा हूँ, कभी ना किसी से लड़ता हूँ, मैं तो सच्चा हूँ, झूठ कहने से भी डरता हूँ। और मैडम जी देखिए मत मुझको प्यार से इतना, मैडम जी देखिए मत मुझको, तालियां रोक के रखो चौथी पंक्ति के लिए। और मैडम जी देखिए मत मुझको प्यार से इतना, मैं भी कह दूंगा प्यार मैं भी तुमसे। सर, सर मैंने कभी आगे बढ़ के कुछ नहीं करा, पर अगर किसी ने करा तो मैंने मना भी नहीं करा। और अच्छा मैडम प्यार से देख रही तो बात समझ में आती है। अभिषेक सर आप मुझे इतना प्यार से क्यों देख रहे हैं? ताली बजाओ तो मैं अभिषेक सर के लिए चार पंक्ति रखना चाहता हूं। अभिषेक सर मेरे बड़े अच्छे मित्र हैं। मैं चार आशुतोष जी, आशुतोष जी सर, वो अच्छे मित्र होते हैं ना, नाम भूल जाते हैं हम लोग, साला सारी पोल खुल जाती है। मैं, मैं चार पंक्ति मैं आशुतोष सर के चरणों में रखना चाहता हूँ। एक बार ताली बजाओ, मैं सर के चरणों पर।
हम्म, भूल ना जाओ क्या वो रीत नजर आती है। सर अगर मैंने आपके मेवाड़ के प्रोफेसर के लिए सही पंक्तियों का चयन किया हो तो तालियां आप भी ढंग से बजाइएगा इस बार। भूल ना जाओ क्या वो रीत नजर आती है, मेरे होठों पे अपनी जीत नजर आती है। और भैया जी देखिए मत मुझको राम रहीम मन के, भैया जी देखिए मत मुझको राम रहीम मन के, मुझ में क्या तुमको हनी प्रीत। अच्छा सर ने इतना खुश होकर ताली बजाई जैसे इन्हें भी हनी प्रीति दिखाई दे रही हो। मैं प्रणाम करता हूं सर। मैं बड़ी बड़ी प्यार, बड़ी प्यार मोहब्बत की बातें कर रहा था, मैं हजारों बातें कर सकता हूं सर। मैं तो जब 18 साल से कॉलेज में क्या क्या हो रहा है मैं देख रहा हूं। अब इन्होंने तो करके देखा, मैंने तो होते हुए देखा। तो जितना तुम्हारा अनुभव है मुझसे उस पर डबल अनुभव है। क्यों? लोगों ने पूछा, मैंने पूछा था बच्चों से, मैंने भाई सुभाष चंद्र बोस क्यों नहीं बनते हो? मैंने कहा साहब आप आज़ाद क्यों नहीं बनते हो? बोले हरकतें ऐसी हुई पड़ी कॉलेज में। मैंने कैसे हुई पड़ी है? बोले जी बस मैं चार पंक्ति बता देता हूँ हरकतें क्या हैं। लड़कों से मैंने पूछा, लड़कों का जवाब चार पंक्तियों में, तालियों को विस्फोट करना चौथी पंक्ति के बाद में। लड़कियों आप भी करना क्योंकि आपके लिए बात हो रही है। मैं लड़कों से पूछा कि मैंने क्यों नहीं बन पा रहे, उन्होंने कहा समस्या क्या हो गई? उन्होंने कहा कि नजरें मिली तो प्रेम गीत याद हो गए। हो करो ढंग से कर लो फिर। क्या हो गया कॉलेजों में सर, सुभाष चंद्र बोस क्यों नहीं बन पा रहे? चार पंक्तियों में कि नजरें नजरें मिली तो प्रेम गीत याद हो गए, चाहा उन्हें तो यूं लगा आबाद हो गए, पर चंद दिनों में हमको एहसास हो गया खर्चा कराया इतना कि बर्बाद हो गए। कहां बनेंगे साहब? मैडम बन ही नहीं सकते। समस्या ये है। अच्छा क्यों? क्योंकि जिन लोगों का प्यार मोहब्बत हो गई वो ठीक है, जिनके नहीं हो पाई वो मास्टर बन गए। सही बता रहा हूं मैं, पूजा आशुतोष सर से सही कह रहा हूं नहीं मैं, मैं सही बता रहा हूं। क्यों? आशुतोष जी भाई साहब एक बार दुखी खड़े बहुत ज्यादा। मैंने क्यों खड़े? बोले कुछ पुराना याद आ गया। मैंने क्या हुआ? जो इन्होंने बताया चार पंक्ति मैं रखना चाहता हूं, तालियों के साथ विस्फोट करना। इन्होंने कहा कि मुद्दत के बाद वो मिली पर दर्द रह गया।
वाह।
वाह की बात नहीं, आहा की बात।
<laughs> जिंदाबाद।
पंक्ति तो देखो कि मुद्दत के मुद्दत के मुद्दत के बाद वो मिली पर दर्द रह गया, मेरे प्यार का शोला मेरे आंसू में बह गया, और मासूम से बच्चे ने उसके तोड़ दिया दिल। कि मासूम से बच्चे ने उसके तोड़ दिया दिल, बनना था जिसका पापा वही मामा कह गया।
जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
साहब, सर दो ढाई घंटे अकेले हंसा सकता हूँ, पर अकेले मैं हंसाऊंगा तो बाकी क्या करेंगे? सही बात है साहब। और मैं सर बहुत प्रणाम करता हूँ आपको, क्योंकि अगर आप लोग यहाँ चाहते, चेयरमैन साहब खासतौर से आप, अगर आप यहाँ पर चाहते तो आज यहाँ पे आसाराम जी का सत्संग करा सकते थे। अगर आप यहाँ चाहते तो यहाँ पर आप निर्मल बाबा का समागम करा सकते थे। अगर आप यहाँ चाहते तो बाबा राम रहीम की गुफा बनवा सकते थे। अगर आप चाहते तो यहाँ पर अनूप जलोटा जी के भजन करा सकते थे। पर आपने कवि सम्मेलन कराया, इसे सस्ता होता भी क्या? तमाम बात करने वाली साहब, वो सर मैं फाइनेंस का प्रोफेसर हूँ, मैं आपको बताता हूँ, मैं स्टॉक मार्केट पढ़ता हूँ, अकाउंटेंसी पढ़ाता हूँ, वहाँ से कुछ हास्य निकालने का प्रयास करता हूँ, क्योंकि ओरिजिनल बातें करूँ, ये बच्चे ठीक टाइम पर आए हो, बेटा मैं अभी आया हूँ, बिल्कुल ठीक है, उन्हें पता होता बच्चे मेवाड़ के स्मार्ट है सर, इन्हें पता है किस कब किसे सुनना है। मैं तमाम बातें कर सकता हूँ, पर मैं एक कविता के साथ जुड़ना चाहता हूँ। सारी बातें करूँगा छोटी छोटी पंक्तियों में। चेतन जी मैं पंक्ति रखना चाहता हूँ कि मुश्किल है इस धरती पे सब कुछ मुश्किल हो गया सर। कुछ छोटी छोटी चार चार पंक्तियों बात करूंगा, सब में बस हर पंक्ति के बाद में आपको कहना मुश्किल है, और सारी मन की बात करने की कोशिश करता हूं कि नदी बड़ी और नाव मिले तो बोलते क्यों ना हो कि नदी बड़ी और नाव मिले ये मुश्किल है, कि नदी बड़ी और नाव मिले ये मुश्किल है, और बिना प्रेम के घाव मिले ये मुश्किल है।
क्या बात, ये मुश्किल है,
कि नदी मिली, नदी बड़ी, नदी बड़ी और नाव मिले ये मुश्किल है, और बिना प्रेम के घाव मिले ये मुश्किल है। और कुछ होती है नखरे वाली और खुर्राट, कि कुछ होती है नखरे वाली और खुर्राट, हर लड़की से भाव मिले मुश्किल है, मुश्किल है। हो हो तो काम जाए, ताली वाली बजाओ, मैं पंक्तियां जोड़ूंगा आपके साथ में। मुश्किल है। और पंक्ति कहना चाहता हूं सर कि फूल प्यार संग तेरे खिलाए मुश्किल है, कि फूल फूल प्यार संग तेरे खिलाए मुश्किल है, और तेरी बाहों में वो आए मुश्किल है। कि फूल, अगर मैंने किसी के व्यक्तिगत हृदय पर चोट करी तो मैं क्षमा चाहता हूं। मैं तब पंक्ति कहता हूं कि फूल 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 प्यार संग तेरे खिलाए मुश्किल है, और तेरी बाहों में वो आए मुश्किल है, और करवाएगी खर्चा शातिर है वो तो, कि करवाएगी करवाएगी खर्चा, इस, इस बिटिया ने बहुत खर्चा कराया, कि करवाएगी करवाएगी खर्चा शातिर है वो तो, पर खर्चों से तू बच पाए मुश्किल है, मुश्किल है, मुश्किल है।
क्या बात है, मुश्किल है।
और सर कुछ आपके मतलब की पंक्ति कहता हूं कि सब भक्ति में लीन मिले ये मुश्किल है।
क्या बात है।
सर, कि सब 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 भक्ति में लीन मिले ये मुश्किल है, और कुछ दुखियारे दीन मिले ये मुश्किल है। कि सब भक्ति में लीन मिले, बेटा रोटियां बाद में बेलेंगे है ना, पहले kavita सुनेंगे कि सब सब भक्ति में लीन मिले ये मुश्किल है, और कुछ दुखियारे दीन मिले ये मुश्किल है। और ले तो आए बुढ़े तबला हारमोनियम, कि ले तो आए, ले तो आए बुढ़े तबला और हारमोनियम, पर सबको जसलीन मिले ये मुश्किल है, मुश्किल है, मुश्किल है। और आशा राम सा मिले सियापा मुश्किल है। मेरे हास्य में व्यंग भी रहेगा साथ में, दोनों चीज़ समझना, पढ़े लिखों के बीच में बात करता हूं कि आशा राम सा मिले सियापा मुश्किल है, और राम रहीम सा मिल जाए पापा मुश्किल है। कि आसाराम सा, आसाराम सा भाई साहब देश के नौजवानों पर उंगली उठाते हैं, इन देश के बुड्ढों ने दिमाग खराब कर रखा है। तब मुझे पंक्तियां कहनी पड़ती है कि आसाराम सा मिले सियापा मुश्किल है, और राम रहीम सा मिल जाए पापा मुश्किल है। और सोच रहे हैं, और सोच रहे हैं, और सोच रहे हैं देश के मेरे बुढ़े ये, और सोच रहे हैं देश के मेरे बुढ़े ये, जलोटा सा मिल जाए बुढ़ापा मुश्किल है, मुश्किल है, मुश्किल है। और एक अच्छी पंक्ति कहना चाहता हूँ दादा, बहुत अच्छी पंक्ति, हाँ, कि आज़ादी का एहसास मिले ये मुश्किल है, कि आज़ादी का एहसास मिले ये मुश्किल है, सबको मन के पास मिले ये मुश्किल है।
एक ही कहोगे अच्छी तो बस।
कि आज़ादी का एहसास मिले ये मुश्किल है, और सबको मन के पास मिले ये मुश्किल है। और मिल तो गए हैं नेता देश में चुन चुन के, कि मिल तो, मिल तो गए हैं देश में नेता चुन चुन के, अब नेताजी सुभाष मिले मुश्किल है, मुश्किल है, मुश्किल है।
क्या बात है, वाह।
और पंक्ति कहना चाहता हूं कि जनता नेता को समझ भी पाए मुश्किल है। अच्छी पंक्ति कहने की कोशिश करता हूं, क्योंकि हंसना हंसाना बहुत ज़रूरी है, लेकिन अच्छी बातों को कह के जाना भी बहुत ज़रूरी है। तब पंक्ति बात कहता हूँ, चेयरमैन साहब आपका विशेष आशीर्वाद चाहिएगा इन पंक्तियों पे कि जनता, जनता नेता को समझ भी पाए मुश्किल है, और अच्छे दिन अब सबके आए मुश्किल है। कि जनता, जनता नेता को समझ भी पाए मुश्किल है, और अच्छे दिन अब सबके आए मुश्किल है। और खड़ा जवान देश सीमा पर यह सोचे, कि खड़ा जवान देश सीमा पर यह सोचे मुझको एक छुट्टी मिल जाए मुश्किल है, मुश्किल है।
जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद।
कमजोर तालियां अच्छी पंक्तियों कमजोर करती हैं।
क्या बात,
मुश्किल है, मुश्किल है और मुश्किल है। और बस एक दो पंक्ति कह के मैं अपना स्थान लेता हूं कि दुश्मन कोई अकड़ में आए मुश्किल है, कि दुश्मन, दुश्मन कोई अकड़ में आए मुश्किल है, और खतरा कोई जकड़ में आए मुश्किल है, और अपने ही घर में बैठा है उनका दोस्त, कि अपने ही घर में बैठा है उनका दोस्त, गद्दार कोई पर पकड़ में आए मुश्किल है, मुश्किल है।
क्या बात, मुश्किल,
और आज की अंतिम चार पंक्ति देकर अपना स्थान लेना चाहता हूं। जितनी तालियां मेरे कोटे की बचा के रखी हो मुझे दे के विदा करिएगा, कभी दोबारा मौका लगेगा तो और आपको हंसाऊंगा, जगाऊंगा। और पंक्ति कहता हूं कि दुश्मन की ना रात हो काली मुश्किल है, कि दुश्मन की साहब हमारे पे कितनी बातें होती हों, लेकिन आज भारत देश फिर से विश्व गुरु के रूप में देखा जा रहा है।
क्या बात,
आज अमेरिका, जापान, चीन, फ्रांस कंट्री को इसी भी उन्हें पता है कि भारत देश क्या था, क्या है और क्या होने वाला है। तो मैं पंक्ति कहता हूं कि दुश्मन की ना रात हो काली मुश्किल है, और बॉर्डर पड़ना बने दिवाली मुश्किल है।
क्या बात है, वाह,
कि दुश्मन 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 की ना रात हो काली मुश्किल है, और बॉर्डर पड़ना मने दिवाली मुश्किल है। और रोक तो ली है जंग दुश्मन से सेना ने, कि रोक तो ली है, रोक तो ली है जंग दुश्मन से सेना ने, पर रोक पाओ तुम मेरी ताली मुश्किल।
मुश्किल, जिंदाबाद। आज अपने लोगों के बीच में हूँ, अपने भाइयों के बीच में हूँ, तो चाहता हूँ पहले कुछ एक मुक्तक आपके मन के दूं, उसके बाद जिस तेवर को स्वदेश, तेवर के लिए स्वदेश यादव को पूरे हिंदुस्तान भर में जाना जाता है, वो बात आपके बीच में करूंगा। लेकिन थोड़ा सा आपके मन की कुछ एक पंक्तियां पढ़ना चाहता हूं दादा आदेश। और उससे पहले आदरणीय chairman sir, director ma'am, Ashutosh sir, Chetan sir और आ, तमाम जितने भी शिक्षकगण यहाँ पर बैठे हुए, असलम भाई हैं, सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि आज इतना अच्छा कार्यक्रम आप लोगों ने सजाया, जिसमें यहाँ पर आकर मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं मेरे जीवन का सबसे यादगार अगर कोई कवि सम्मेलन होने वाला है तो आज का ये कवि सम्मेलन होने वाला है। मैं चाहता हूं एक बार इन लोगों के लिए आप जोरदार तालियां बजा दीजिएगा।
बहुत अच्छे भाई, वाह वाह वाह,
अगर मेवाड़ में मुझे लगता है इसे जोरदार तो नहीं कहते होंगे। एक बार दोनों हाथ ऊपर करिए, दोनों हाथ ऊपर करिए और अब इन्हें जोरदार तालियों में तब्दील करिएगा।
बहुत अच्छे, क्या बात है भाई, वाह वाह वाह,
जुड़ने की कोशिश करता हूं सबसे पहले, और अभी भैया असलम भाई का मैंने नाम लिया यहीं से, आ, क्योंकि ये मेरे सीनियर थे जब मैं यहाँ पर पढ़ता था, तो इनकी कुछ एक बातें मुझे पता है, मैं चाहता हूं कि आप लोगों को बता दूं, आपके टीचर भी हैं, पता रहना चाहिए। जब इनका ब्रेकअप हुआ,
बहुत अच्छे भाई, वाह वाह वाह, बहुत बुरा हुआ,
अब मैं देखो मुझे लगता है कि सच्चाई हो वो बोलनी चाहिए। सर ने भी कहा कि सच कहीं छिपने नहीं देना चाहिए, मैं छिपने नहीं दूंगा, आज सारी पोल खोल के जाऊंगा।
क्या बात है,
तो अगर मजा आ जाए और लगे कि बिल्कुल सही सही कहा है तो तालियां ऐसी बजाते रहना कि मैं बताता रहूं, नहीं तो बंद कर दूंगा, ठीक है।
बहुत अच्छे,
चार पंक्तियों से शुरुआत करता हूं। जब इनका ब्रेकअप हो गया और उसके बाद इन्हें कोई दूसरा क्रश हुआ, तब जो इन्होंने पंक्तियां लिखी वो पंक्तियां आपके बीच में रखता हूं कि मिली कुछ लेट लग रही हो तुम।
स्वागत स्वागत। आहा वाह वाह वाह।
आप लोग जुड़िएगा कि मिली कुछ लेट लग रही हो तुम, मगर अब ग्रेट लग रही हो तुम।
मिली कुछ। आहा वाह।
कि मिली कुछ लेट लग रही हो तुम, मगर अब ग्रेट लग रही हो तुम।
मगर अब
और जब से गर्लफ्रेंड छोड़कर है गई, ऑल्टरनेट लग रही हो तुम।
बहुत अच्छे भाई, वाह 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 वाह, क्या बात है।
ये तालियां मुझे लगता नहीं है कि पर्याप्त है। अगली पंक्तियां फिर देता हूं और आपको हाथ खोलने का मौका देता हूं। आगे क्या लिखा कि हवा में उड़ रही हो इतना क्यों, कि हवा में उड़ रही हो इतना क्यों, हवाई जेट हो गई हो क्या।
हम्म। आहा वाह वाह।
कि हवा में उड़ रही हो इतना क्यों, हवाई जेट हो गई हो क्या।
हवाई जेट।
और देख करके भी करती अनदेखा, किसी से सेट हो गई हो क्या।
बहुत अच्छे भाई, वाह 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 वाह।
और चार पंक्तियां और संभाल लीजिएगा। आजकल अभी पीछे आप लोगों में से भी बहुतों के चालान कटे होंगे।
बहुत कटे,
नहीं, मेरा डेढ़ हजार रुपए का कटा, इसलिए मैं भूलता नहीं उसे।
बहुत अच्छे,
तो कहीं उस बात को अगर मैं आप प्यार मोहब्बत पर लाकर छोड़ने की कोशिश करता हूं और लगे कि सलीके से छोड़ दिया गया है, तो फिर अपने हाथ खोल दीजिएगा। कि पढ़ाई और क्या है कि लड़के अक्सर लड़के कॉलेज का टाइम ही ऐसा है कि पढ़ाई तो जो करते हैं वो करते हैं, मजबूरी में करनी पड़ती है, करने तो कुछ और ही आते हैं कॉलेज में।
सही बात है।
कि पढ़ाई और लिखाई में भी ये व्यवधान कर देंगे।
पढ़
लड़कों को सलाह देना चाहता हूं, स्वीकार हो जाए तो फिर बताइएगा कि पढ़ाई और लिखाई में भी ये व्यवधान कर देंगी, तुम्हारी हर खुशी को छीन लेंगी, दान कर देंगी। कि पढ़ाई और, अरे वाह,
बहुत अच्छे,
देखो सच पे ऐसी मोहर लगाई जाती है कि पढ़ाई और लिखाई में भी ये व्यवधान कर देंगी, तुम्हारी हर खुशी को छीन लेंगी, दान कर देंगी।
हम्म,
और कभी भी प्यार के सिग्नल को हरगिज पार मत करना, कि कभी भी प्यार के सिग्नल को हरगिज पार मत करना, ये लड़की रोज तुम पर एक नया चालान कर देंगी, ये लड़की रोज तुम पर एक नया चालान कर देंगी।
बहुत अच्छे भाई, वाह वाह वाह।
और चार पंक्तियां और देता हूं, लड़कियों को भी हाथ खोलने का मौका देता हूं। आप लोगों को लग रहा होगा ये तो सिर्फ लड़कों लड़कों की वकालत कर रहा है, तो और मुझे दिख रहा है यहां पे लड़कियों की संख्या ज्यादा है, तो आप लोगों को हाथ खोलने का मौका देता हूं। लड़कों की क्या फितरत होती है, चार पंक्तियों में बताता हूं, उसके बाद फिर जो मैं जिस चीज के लिए आया हूं यहां पर उसी चीज पर मैं आऊंगा। अंतिम चार पंक्तियां मन से सुन लीजिएगा कि दिखे लड़की कोई अच्छी तो बाहें खोल देते हैं।
हम्म,
बिल्कुल सच सच हो तो फिर जोरदार तालियां बजा देना।
वाह वाह वाह।
कि दिखे लड़की कोई अच्छी तो बाहें खोल देते हैं, और करें यूं प्यार से बातें कि मिश्री घोल देते हैं, करें यूं प्यार से बातें कि मिश्री घोल देते हैं। और कभी भी I love के इनके I love you पर, कि इनके I love you पर भरो आ, कभी अरे यार मैं ही भूल गया, बताओ यार।
कोई बात नहीं। मुनव्वर राणा लिखते हैं कि मैं तो बुलबुल हूं, मेरा काम है गाते रहना। मैं तो बुलबुल हूं, मेरा काम है गाते रहना, भूल जाऊं तो मुझे याद दिलाते रहना। एक बार जोरदार तालियां आपके भाई स्वदेश के लिए उठ जाएं। बहुत अच्छे।
अब याद भी तो दिला।
<laughs> अब भी याद नहीं आई तो तेरा नसीब।
चार पंक्तियां और देखिएगा, अंतिम चार पंक्तियां रखता हूं।
स्वागत स्वागत स्वागत।
और ये भाई ने मेरी इतनी हेल्प की, इसे चार पंक्तियां समर्पित करता हूं, उसके बाद फिर आगे बढ़ता हूं।
देख के पढ़ दे, कोई बात नहीं, देख के पढ़ दे, याद आ जाएगी।
कि लगाकर काला चश्मा देखो टेढ़ी हैट करते हैं, कि लगाकर काला चश्मा देखो टेढ़ी हैट करते हैं, कि लगाकर काला चश्मा देखो टेढ़ी हैट करते हैं, और न जाने कैसे कर कर के ये लड़की सेट करते हैं, न जाने कैसे कर कर के ये लड़की सेट करते हैं।
बहुत अच्छे, हम्म,
और मेरा कहना है एक भारत रत्न दिलवा दो इनको भी, कि मेरा कहना है एक भारत रत्न दिलवा दो इनको भी, बनाकर लड़की की आईडी रात भर चैट करते हैं।
बहुत अच्छे भाई, वाह वाह वाह। देखो स्वदेश भाई, मैं तो ये कहता हूं कि ताज क्या है, अजंता की मूरत क्या है, हम ना देखें उन्हें तो उनकी सूरत क्या है।
क्या बात है।
और जो रोज खाता हो काजू तले हुए, उसको बासी मूंगफली की जरूरत क्या है।
देखो भाई, तुम्हारी जितनी फ्रेंड रिक्वेस्ट थी आधी कैंसिल हो गई होंगी,
स्वागत, पढ़ो पढ़ो स्वागत। बहुत अच्छे, स्वागत स्वागत, पढ़ो।
लेकिन मैं चाहता हूं कि जिस कार्य के लिए आदरणीय से चेयरमैन सर ने, मैम ने, आप सभी ने यहां पर आमंत्रित किया है, क्योंकि यह हंसी मजाक चल रहा है, बहुत देर तक चल सकता है, लेकिन जिसकी आज देश को जरूरत है, राष्ट्र को जरूरत है, उस बात को आपके बीच में करना चाहता हूं। और एक आपसे निवेदन और करना चाहता हूं कि अब तक जो बातें आपने इतने मन से सुनी, इसी मन से आप राष्ट्र की बात, मां भारती की वंदना भी सुनेंगे, ऐसी मैं आशा करता हूं। मैं मेवाड़, सबसे बड़ी बात तो यह है कि इस कॉलेज का नाम, इस संस्थान का नाम मेवाड़ है, जो कि महाराणा प्रताप की याद दिलाता है हमें। कहीं उनकी जन्मभूमि जो उन्हें प्राणों से भी अधिक प्रिय थी, उसके नाम पर इस कॉलेज का नामकरण होना खुद में हमें गौरवान्वित करता है। और उसके बाद सबसे अच्छी बात यह है कि इस कॉलेज को जो चलाने का कार्य, इस कॉलेज के जो व्यवस्थापक हैं, इस कॉलेज के जो सर्वे सर्वा हैं, वो लोग कहीं उस खानदान से आते हैं। आप लोगों को पता होगा कि महाराणा प्रताप को अगर महाराणा प्रताप बनाने वाला कोई व्यक्ति, महाराणा प्रताप को मुगलों के सामने झुकने ना देने के लिए प्रेरित करने वाला कोई व्यक्ति था, तो वो था भामाशाह। जब महाराणा प्रताप को सबसे अधिक जरूरत थी धन की, दौलत की, उस समय पर उन्होंने अपनी तिजोरियां खोल दी। उस खानदान से, उस परंपरा से ये लोग आते हैं। मैं चाहता हूं एक बार आप लोग इनके लिए जोरदार तालियां बजाइए।
बहुत अच्छे भाई, वाह वाह वाह,
और मैं चार पंक्तियां महाराणा प्रताप को के सम्मान में, जब मैं सामने बैठा हुआ था तो एक ये महाराणा प्रताप की इस तरफ ये हमने प्रतिमा यहाँ पर ये तस्वीर लगाई हुई है, इस तरफ शिवाजी की लगाई हुई है। तो मैं चाहता हूं कि इन्हीं दोनों महापुरुषों से अपनी बात को शुरू करूं और फिर आप लोगों तक पहुंचूं आगे।
स्वागत भाई।
बिल्कुल ताजी ताजी पंक्तियां हैं, भाप उठ रही है इनमें से। मैं ये आपके बीच में पढ़ने की कोशिश करता हूं।
पंक्ति हो गई भैया, स्वागत का क्या करेंगे
आज तो ऐसे कविता पढ़ रहा है जैसे मायावती जी भाषण पढ़ती हैं। <laughs> अरे, तो देख देख के पढ़ रहा है।
देखिएगा। और चार पंक्तियां महाराणा प्रताप को समर्पित करना चाहता हूं Mewar College के इस मंच पर खड़े होकर। आपका प्यार मुझे मिले। क्या थे महाराणा प्रताप? कहीं ना कहीं हम लोग उन्हें भुलाने की कोशिश करने लगे, पाठ्य पुस्तकों में उन्हें पढ़ाया नहीं जाता, कहीं थोड़ा बहुत पढ़ाया भी जाता है तो उसे भी धीरे धीरे खत्म कर रहे हैं लोग। तब कहीं कहने के लिए मजबूर होना पड़ता है। अगर बात स्वीकार हो जाए तो महाराणा प्रताप के लिए जितना दिल में सम्मान, जितनी इज्जत, जितना आदर आपका हो, उसे अपनी तालियों में तब्दील कर दीजिएगा। चौथी पंक्ति पर मैं पंक्तियां निवेदित करता हूं
स्वागत भाई।
कि शत्रु दल चीरता हुआ जो आगे बढ़ता था, कि शत्रु दल चीरता हुआ जो आगे बढ़ता था, आज उस चेतक की टाप को भुला दिया।
आहा वाह, क्या बात है।
कि शत्रु दल चीरता हुआ जो आगे बढ़ता था, आज उस चेतक की टाप को भुला दिया। और धन के अभाव में न राह सूझती थी कोई, कि धन के अभाव में न राह सूझती थी कोई, तब भामा शाह से मिलाप को भुला दिया।
हम्म
कि धन के अभाव में न राह सूझती थी कोई, तब भामा शाह से मिलाप को भुला दिया।
आहा वाह,
और अंधियारों के प्रणेता, के अंधकार के प्रणेता, हमलावरों के आगे, के अंधकार के प्रणेता, हमलावरों के आगे रोशनी के पुंज सूर्य ताप को भुला दिया। और बाबर हुमायूं अकबर सभी याद हमें, फिर कैसे बोलिए प्रताप को भुला दिया।
क्या बात है। आहा जिंदाबाद भाई, वाह बहुत अच्छे, क्या बात है, वाह भाई वाह वाह वाह, बहुत अच्छे।
बाबर हुमायूं अकबर सभी याद हमें, फिर कैसे बोलिए प्रताप को भुला दिया। बहुत बहुत धन्यवाद। और चार पंक्तियां और रखना चाहता हूं। लोग कहते हैं कि आज शिवाजी जैसे बेटे पैदा नहीं होते, तब एक बात आपके बीच में एक टिप्पणी करना चाहता हूं कि शिवाजी अपने आप शिवाजी नहीं बने। कहीं ना कहीं शिवाजी को संस्कार देने वाली, कहीं उन्हें तैयार करने वाली उनकी मां जीजाबाई थी। आप लोगों ने अभी पीछे पिक्चर देखी होगी तो शायद उसमें आप लोगों को इस बात का पता लगा होगा और कुछ लोगों ने इस पर अध्ययन भी किया होगा। तब कहने की कोशिश करता हूं कि आज अगर शिवाजी जैसे बेटे पैदा नहीं हो रहे तो इसके पीछे कहीं ना कहीं उन बेटों की गलती नहीं है, कहीं ना कहीं हमारे संस्कार देने में गलती है। चौथी पंक्ति अगर स्वीकार हो जाए तो फिर अपनी मोहर लगाइएगा। पंक्तियां निवेदित करता हूं कि कूट कूट संस्कार दिए जाएं लोरियों में, कि कूट कूट संस्कार दिए जाएं लोरियों में, संस्कारों से न रुसवाई होनी चाहिए।
स्वागत भाई। हम्म
कि कूट कूट संस्कार दिए जाएं लोरियों में, संस्कारों से न रुसवाई होनी चाहिए।
क्या बात है।
और निज धर्म का भी अभिमान सदा रखता हो, देशभक्ति दिल में समाई होनी चाहिए। और गुरु रामदास जैसे ज्ञानी ध्यानी गुरुओं की, कि गुरु रामदास जैसे ज्ञानी ध्यानी गुरुओं की बालकों पे सदा परछाई होनी चाहिए। और हर एक बालक शिवाजी ही बनेगा, किंतु शर्त है कि मां भी जीजाबाई होनी चाहिए।
आहा
हर एक बालक शिवाजी ही बनेगा, किंतु शर्त है कि मां भी जीजाबाई होनी चाहिए।
वाह भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या बात है, बहुत अच्छे भाई, क्या बिंदु है, बहुत अच्छे भाई, वाह वाह।
बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपको बड़ी छोटी छोटी कविताएं सुना रहा हूं, चार चार पंक्तियों की।
स्वागत स्वागत।
लेकिन मुझे याद आता है, अभी पीछे आगरा एक कवि सम्मेलन में था, वहां पर एक कवि आए, उन्होंने इतनी लंबी कविता पढ़ी, इतनी लंबी कविता पढ़ी, इतनी लंबी कविता पढ़ी, इतनी लंबी कविता पढ़ी, इतनी लंबी कविता पढ़ी कि अग्रिम पंक्ति में बैठे हुए कवि वीआईपी चल बसे।
हाँ,
अब भाई साहब जैसे ही वीआईपी चल बसे तो पुलिस पकड़ कर ले गई कवि को और जज साहब के सामने पेश किया गया।
बहुत अच्छे,
जज साहब ने कहा कि अरे ओ दुष्ट कवि, तेरी कविता सुनकर एक वीआईपी चल बसा, तुझे मृत्यु दंड दिया जाता है, बोल तेरी अंतिम इच्छा क्या है। तो कहीं कवि की अंतिम इच्छा आप तक पहुंच जाए तो बताइएगा। कवि ने कहा कि जज साहब मेरी अंतिम इच्छा यह है कि मैं एक बार वही वाली कविता आपको भी सुनाना चाहता हूं।
बहुत अच्छे भाई, वाह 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 वाह,
तो यहाँ पे आदरणीय दादा लोग बेजान जी बैठे हुए हैं, इन्हें पूरी याद है, इसलिए तालियां वालियां बढ़िया से बजाते रहो जिससे कि कहीं वो वाली कविता शुरू ना कर दें।
बहुत अच्छे,
और मैं चाहता हूं आपसे जुड़ूं, चार पंक्तियां और निवेदित करता हूं और पीछे जो मेरी बहनें खड़ी हुई हैं उनसे निवेदन करता हूं कि बहुत ज्यादा समय अब हम आपका लेंगे नहीं, मुश्किल से मुश्किल 15-20 मिनट का कवि सम्मेलन और शेष है।
स्वागत,
आप अपना कीमती समय दीजिएगा, थोड़ी देर और बैठ जाइएगा। जिनसे मिलने जाना है उनसे कह दीजिएगा कि मैं थोड़ा सा जाम में फंस गई हूं,
बहुत अच्छे, स्वागत।
स्थान ले लीजिएगा, हमें अच्छा लगेगा। चार पंक्तियां और निवेदित करता हूं, किस चीज की आवश्यकता है आज हमारे राष्ट्र को, कि आजादी की चिनगारी सुलगाने वाली सुनो, दयानंद जैसी जिंदगानी हमें चाहिए। कि आजादी की चिनगारी सुलगाने वाली सुनो, दयानंद जैसी जिंदगानी हमें चाहिए। और निज रक्त से तिलक मातु भारती का किया, अशफाक जैसे बलिदानी हमें चाहिए। कि निज रक्त से तिलक मातु भारती का किया, अशफाक जैसे बलिदानी हमें चाहिए। और सलमान खान जैसे हीरो नहीं चाहिए जी, कि सलमान खान जैसे हीरो नहीं चाहिए जी, और ना ही शीला की जवानी हमें चाहिए।
आहा,
शेखर सुभाष जैसे लाल होने चाहिए वाह, बेटियों में झांसी वाली रानी हमें चाहिए।
बहुत अच्छे भाई, वाह वाह वाह, बेटियों में झांसी वाली।
शेखर सुभाष जैसे लाल होने चाहिए वाह, बेटियों में झांसी वाली रानी हमें चाहिए। और चार पंक्तियां और निवेदित करता हूं। कहीं कहा जाता है कि देश, हमारी क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड कप जीत लिया, बहुत बड़ी बात हो गई। तो कोई व्यक्ति कहता है कि हमारा यान मंगल ग्रह पर चला गया, बहुत बड़ी बात हो गई। तो किसी का बयान आता है कि ओलंपिक में हमने स्वर्ण पदक जीत लिया, यह बहुत बड़ी बात हो गई। तब आपका छोटा भाई स्वदेश यादव भी मानता है कि ये सारी अपने आप में बड़ी बातें होंगी, लेकिन इसके अतिरिक्त जो बात आज आप यहां पर खड़े होकर मैं कहना चाहता हूं, यहां पर बैठे हुए प्रत्येक व्यक्ति को अगर लगे कि हमारे देश में इससे बड़ी कोई बात नहीं हो सकती, तो फिर अपने दोनों हाथ उनके सम्मान में खड़े करके और तब आपकी तालियां देखना चाहता हूं, पंक्तियां निवेदित करता हूं कि असहाय जीव को ना मारना है बड़ी बात, कि असहाय जीव को ना मारना है बड़ी बात, पाल के उसी को दिखलाना बड़ी बात है।
कि असहाय जीव को ना मारना है बड़ी बात, पाल के उसी को दिखलाना बड़ी बात है, और गीदड़ों को धमकाना कोई बड़ी बात नहीं, सिंह के समक्ष तन जाना बड़ी बात है।
बहुत
कि गीदड़ों को धमकाना कोई बड़ी बात नहीं, सिंह के समक्ष तन जाना बड़ी बात है, और चैनलों पे बैठ चिल्लाना बड़ी बात नहीं, कि चैनलों पे बैठ चिल्लाना बड़ी बात नहीं, चैनलों पे बैठ चिल्लाना बड़ी बात नहीं, देश हित खुद को मिटाना बड़ी बात है, और बड़ी बड़ी बातों का बनाना बड़ी बात नहीं, भारती पे शीश को चढ़ाना बड़ी बात है। बड़ी बड़ी बातों का बनाना बड़ी बात नहीं, भारती पे शीश को चढ़ाना बड़ी बात है।
आहा, वाह वाह वाह, बहुत अच्छे, जिंदाबाद स्वदेश, वाह वाह वाह।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत मन से आप लोग सुन रहे हैं। चार पंक्तियां और निवेदित करता हूं, अभी पीछे काफी बात हुई, सर ने भी बताया, कुछ एक पंक्तियां और सुनाना चाह रहा हूं जो मेरे मन की पंक्तियां हैं, मुझे सर्वाधिक प्रिय हैं। उससे पहले एक बात और बताना चाहता हूं। अभी जैसे बात हुई देश में गद्दार और ये के पता नहीं कैसी उल्टी सीधी बातें, पाकिस्तान का सपोर्ट कर रहे हैं कुछ लोग, कोई इधर उधर के बयान आ रहे हैं, तब चार पंक्तियां आपके बीच में रखना चाहता हूं और एक एक व्यक्ति का समर्थन देखना चाहता हूं, कितने लोग मुझे समर्थन देते हैं यहां पर। कि जुबां हद से चले ज्यादा तो उसको टोकना होगा, कि जुबां हद से चले ज्यादा तो उसको टोकना होगा, और जवानों की शहादत को भी हमको रोकना होगा।
हम्म,
कि जवानों की शहादत को भी, अभी प्रतीक भैया भी बोल रहे थे, हम सब लोग कहते हैं बेशक बहुत बड़ी बड़ी बातें कर लें, लेकिन हम, हमें इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि पिछले कुछ वर्षों में हमारी सीमा पर जो शहीद, हमारी सीमा पर जो जवान खड़े होते हैं, उनकी शहादत में भी बहुत बड़ा इजाफा हुआ है। तब कहने की हिम्मत करता हूं कि जुबां हद से चले ज्यादा तो उसको टोकना होगा, और जवानों की शहादत को भी हमको रोकना होगा। और परस्ती पाक की करते हैं कि परस्ती पाक की करते हैं जो गद्दार भारत के, खड़ा कर बीच चौराहे पे उनको ठोकना होगा, खड़ा कर बीच चौराहे पे उनको ठोकना होगा।
वाह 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 वाह, बहुत अच्छे, जिंदाबाद स्वदेश।
बहुत बहुत धन्यवाद। और देखिएगा, मुझे याद आता है कि आज क्रांतिकारियों की बात हम लोग कर रहे हैं, तब एक बात आपके बीच में करना चाहता हूं। जब भगत सिंह को फांसी होने वाली थी, उससे पहले उनकी मां जेल में उनसे मिलने पहुंची। तो जब मां जेल में भगत सिंह से मिलने पहुंची तो मां ने देखा कि कहीं भगत सिंह की आंखों में आंसू है। इस पर भगत सिंह ने एक सवाल मां से किया कि मां तू रो क्यों रही है? तो मां ने उत्तर दिया कि बेटा अगर कल तुझे फांसी नहीं होती तो तू एक प्यारी सी दुल्हन घर लेकर आता और घर में रौनक आ जाती। इस पर जो उत्तर भगत सिंह ने दिया, अगर आप लोगों को लगे कि यह उत्तर सिर्फ और सिर्फ भगत सिंह दे सकते थे, यह उत्तर सिर्फ और सिर्फ मां भारती का सच्चा बेटा दे सकता था, यह उत्तर सिर्फ और सिर्फ एक क्रांतिकारी दे सकता था, तो उसके समर्थन में अपने हाथों को खोलिएगा। भगत सिंह ने कहा कि माँ तू रो मत, बल्कि घर जा, घर जाकर शादी की तैयारियां कर, पूरे घर को सजा दे, मोहल्ले भर में मिठाइयां बांट दे, क्योंकि तेरा भगत आज मर नहीं रहा, बल्कि तेरा भगत तो आज फांसी रूपी घोड़ी पर सवार होकर आजादी की दुल्हन लेने जा रहा है।
क्या बात है भाई, वाह स्वदेश जिंदाबाद।
लेकिन जब ऐसे क्रांतिकारियों को भूलने की कोशिश की जाने लगे, तब पंक्तियां निवेदित करने की कोशिश करता हूं, आप तक पहुंचने की कोशिश करता हूं कि घास के निवाले खाए किंतु कभी झुका नहीं, महाराणा जैसा स्वाभिमानी मत भूलना।
आहा,
और निज सुत वार दिया मातृभू की रक्षा हेतु, पन्ना धाय जैसी कुर्बानी मत भूलना। और खादी और चरखे से आजादी ना आई मित्र, के खादी और चरखे से आजादी ना आई मित्र, बलिदानों की है ये निशानी मत भूलना। और चाहे दुनिया की हर बात भूल जाना किंतु शेखर भगत की जवानी मत भूलना। चाहे दुनिया की हर बात भूल जाना किंतु शेखर भगत की जवानी मत भूलना। और अंतिम आठ पंक्तियां आपके बीच में रखता हूं, उसके बाद हमें आदरणीय दादा आलोक बेजान जी को, जो कि हमारे बीच बुलंदशहर से चलकर आए हैं, उन्हें सुनना है। मैं अंतिम पंक्तियां आपके बीच में रखता हूं, आपका मन मिले विदाई की तालियां दे दीजिएगा अपने छोटे भाई को।
स्वागत भाई।
एक बयान आता है कि इंच इंच कश्मीर का वापस ले लेंगे, तब उत्तर देने की कोशिश करता हूं और कहीं ठीक ठाक सा उत्तर दे दिया हो तो फिर आपका समर्थन मुझे मिल जाए कि घर में बैठ के गीदड़ अभियों अपना राग सुनाते हैं, कि घर में बैठ के गीदड़ अभियों अपना राग सुनाते हैं और इंच इंच वापस लेने की बातें भी दोहराते हैं, कि इंच इंच वापस लेने की बातें भी दोहराते हैं।
हम्म,
और इनको समझ नहीं आता, कि इनको समझ नहीं आता, ये जिसके ऊपर बैठे हैं वो भी साथ पिटेगा जिसको बाप बनाकर बैठे हैं, वो भी साथ पिटेगा जिसको बाप बनाकर बैठे हैं।
आहा, वाह, क्या बात है,
और पाकिस्तानी अंधों को ये सच क्यों नहीं दिखता है कि पाकिस्तानी अंधों को यह सच क्यों नहीं दिखता है, बार बार पिट करके भी कुछ बातें नहीं सीखता है।
वाह,
और भीख मिली तोपों के बल पर, कि भीख मिली तोपों के बल पर युद्ध नहीं जीते जाते, और गीदड़ कितना भी चाहे सिंहों को पीट नहीं पाते, गीदड़ कितना भी चाहे सिंहों को पीट नहीं पाते।
आहा, वाह भाई वाह, वाह, वाह स्वदेश।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत मन से आप लोगों ने सुना। मैं आमंत्रित करना चाहता हूं आदरणीय दादा आलोक बेजान जी को, एक बहुत ही बड़े शायर जिन्होंने प्रत्येक विषय पर अपनी लेखनी को चलाया। और मुझे जहां तक पता है तो अभी पांच हजार से ज्यादा दादा मुक्तक भी लिख चुके हैं। ये खुद में एक बहुत बड़ी बात होती है। तमाम दादा की पुस्तकें प्रकाशित हुई, तमाम बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल्स से दादा ने काव्य पाठ किया। एक ऐसी बड़ी शख्सियत जिनकी एक शाम जब किसी शहर को मिल जाती है तो वो खुद को गौरवान्वित महसूस करने लगता है। ऐसे आदरणीय दादा आलोक बेजान जी आज हमारे मध्य में उपस्थित हैं। इन्हें लाइव सुनने का सौभाग्य आज हमें यहाँ पर मिला है। मैं खुद को सौभाग्यशाली मानता हूं। और चार पंक्तियों के माध्यम से, क्योंकि आपने एक चीज देखी होगी कि ये आज एक युवा Kavi Sammelan किया गया था। आदरणीय चेतन दद्दू बैठे हुए हैं यहाँ पर। Kavi Sammelan आपके बीच में पहले भी होते रहे हैं, लेकिन एक नया प्रयोग था, एक युवा सम्मेलन करने की कोशिश की गई और उसमें एक व्यक्ति को आदरणीय, क्योंकि आप इन्हें देख के कहीं से भी युवा तो लग नहीं रहे होंगे, तो इन्हें बुलाने का क्या मकसद था, चार पंक्तियों में रखता हूं। क्यों इस कार्यक्रम की अध्यक्षता आदरणीय आलोक बेजान दद्दू कर रहे हैं कि किसी के जख्म पर चाहत से पट्टी कौन बांधेगा, कि किसी के जख्म पर चाहत से पट्टी कौन बांधेगा, अगर बहनें नहीं होंगी तो राखी कौन बांधेगा।
वाह,
और हमारी महफिलों में ये बड़े बूढ़े जरूरी हैं कि हमारी महफिलों में, और अगली पंक्ति पर एक बड़े रचनाकार के लिए बड़ी तालियों के साथ उसे आमंत्रित करिएगा कि किसी के जख्म पर चाहत से पट्टी कौन बांधेगा, अगर बहनें नहीं होंगी तो राखी कौन बांधेगा।
आहा।
और हमारी महफिलों में ये बड़े बूढ़े जरूरी हैं, अगर ये ही नहीं होंगे तो पगड़ी कौन बांधेगा। एक बार जोरदार तालियों से आमंत्रित करिएगा बड़े रचनाकार आदरणीय दादा आलोक बेजान दद्दू।
चार चार पंक्ति से जोड़ता हूँ, सुनिएगा।
स्वागत है दादा।
कहा यह है कि कैसी ज़िंदगी होती है कवि या शायरों की, कहीं दिन होता है कहीं रात होती है हम लोगों की। सुनिएगा, मेरे अभिन्न मित्र बैठे हैं चेतन जी, प्रणाम करता हूँ। कहा यह है कि यहीं फुटपाथ पे रहते हैं नीचे आसमां के हम,
क्या बात,
यहीं फुटपाथ पे रहते हैं नीचे आसमां के हम, किसी भी महल की हमको कोई दरकार नहीं है।
वाह,
यहीं फुटपाथ पे रहते हैं नीचे आसमां के हम, किसी भी महल की हमको कोई दरकार नहीं है। और जिधर से भी करे तबीयत उधर से ही चले आना, हमारे घर में कोई छत कोई दीवार नहीं है।
क्या बात है भैया, क्या बात है, क्या बात है, वाह, क्या कहने, क्या कहने।
सर ने नेताजी के विषय में बहुत कुछ कहा। कैसे नेता आज संसद में है, सुनिएगा, इशारे से बात करूंगा, मैं किसी का नाम नहीं लेता।
स्वागत दादा,
असलम जी आप भी अच्छी सी जगह देखकर बैठ जाइए, हम्म, अच्छी से मतलब ये जो भी ठीक से लगे। सुनिएगा, कहा यह है कि जिसकी जो भी हद है उसी हद में रहेगा,
वाह,
जिसकी जो भी हद है उसी हद में रहेगा, कोई धोती में रहेगा कोई तहमद में रहेगा।
कहने, वाह,
जिसकी जो भी हद है उसी हद में रहेगा, कोई धोती में रहेगा कोई तहमद में रहेगा। और यह तय हुआ कि बागी तो चंबल में रहेंगे, डाकू तो कहीं का भी हो संसद में रहेगा।
जिंदाबाद, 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 क्या बात है, वाह, क्या कहना है दादा, वाह,
और इस बात को कुछ यूं भी कहा कि ये तो अपनी हद में थे, इस हद में कैसे आ गए। ये तो अपनी हद में थे, इस हद में कैसे आ गए। बबूल के कांटे कहो बरगद में कैसे आ गए। ये तो अपनी हद में थे, इस हद में मुझे पता होना चाहिए कि मैं एक गुरुकुल में बैठा हूँ, यहाँ काव्य पाठ कर रहा हूँ। मन दीजिए, वो पंक्तियाँ सौंप कर जाना चाहता हूँ, सुनिएगा। ये तो अपनी हद में थे, इस हद में कैसे आ गए? बबूल के कांटे कहो बरगद में कैसे आ गए?
वाह।
और हमने तो देखा था इनको सिर्फ जंगल में मियाँ, अब तुम बताओ भेड़िए संसद में कैसे आ गए?
आहा, क्या बात है भाई, सच्चाई व्यंग है, बहुत अच्छे भाई दद्दू, वाह वाह वाह।
और बहुत सारी मोहब्बत की बातें हुई, कैसी मोहब्बत आज के नौजवान कर रहे हैं।
आहा
चार पंक्ति सुनिएगा कि ना कोई तख्त बदलेगा ना कोई ताज बदलेगा।
आहा, ना कोई तख्त बदलेगा,
सर पंक्ति सुन लीजिएगा।
ना कोई,
ना कोई तख्त बदलेगा ना कोई ताज बदलेगा, बदल पाया ना कल जिसका ना उसका आज बदलेगा।
वाह।
ये किस्सा ताजमहल का सुनाओ मत अभी इसको, ये आशिक नई सदी का है कई मुमताज बदलेगा।
क्या बात है, वाह, क्या बात है दादा, जिंदाबाद, क्या बात है, वाह, जिंदाबाद,
ना कोई तख्त बदलेगा ना कोई ताज बदलेगा, बदल पाया ना कल जिसका ना उसका आज बदलेगा। ये किस्सा ताजमहल का सुनाओ मत अभी इसको, ये आशिक नई सदी का है कई मुमताज बदलेगा। लेकिन कैसी मोहब्बत करनी चाहिए वो भी बता देता हूँ, सुनिएगा दोस्तों कि छोटे सही दिखने में मगर बहुत बड़े हैं, छोटे सही दिखने में मगर बहुत बड़े हैं, तन्हा तन्हा ही सही हर जंग लड़े हैं। छोटे सही दिखने में मगर बहुत बड़े हैं, तन्हा तन्हा ही सही हर जंग लड़े हैं। और प्यार जो सीखना है तो पेड़ों से सीखिए, धरती का हाथ थाम के सदियों से खड़े हैं।
क्या बात है, क्या बात है दादा, क्या बात है, क्या प्रतीक है, वाह, क्या बात है, वाह।
छोटे सही दिखने में मगर बहुत बड़े हैं, तन्हा तन्हा ही सही हर जंग लड़े हैं। और प्यार जो सीखना है तो पेड़ों से सीखिए, धरती का हाथ थाम के सदियों से खड़े हैं। और अक्सर कहा जाता है कि हम लोग इतना कड़वा क्यों लिखते हैं, तो सुनिए इशारे में बात करता हूँ। एलिश ने बहुत अच्छा पढ़ा, सभी लोगों ने बहुत अच्छा पढ़ा। पंक्तियाँ सौंपता हूँ मंच को ही कि हमारे मिजाज में तलखी बड़ी मुश्किल से आई है, हमारे मिजाज में तलखी बड़ी मुश्किल से आई है, बहुत दिन सूखी रोटी नीम की चटनी से खाई है।
स्वागत, स्वागत दादा, वाह, क्या बात है, वाह, क्या बात है,
हमारे मिजाज में तलखी बड़ी मुश्किल से आई है, बहुत दिन सूखी रोटी नीम की चटनी से खाई है। और हमारे सामने मत कीजिए ईमान की बातें, हमें मालूम है किसकी यहाँ कैसी कमाई है।
क्या बात है, वाह, क्या बात है,
थोड़ी सी आवाज़ इसकी बढ़ा दीजिएगा। कैसी स्थितियाँ थीं, आज मंच पर क्या हो रहा है, सब मौलिक रचनाकार आज मंच पर हैं, बड़ा अच्छा लग रहा है। सुनिएगा।
स्वागत दादा, स्वागत।
कहा यह है कि क्या समय था क्या ज़माने हो गए, क्या समय था, क्या ज़माने हो गए, अब पायताने भी सराहने हो गए।
वाह।
क्या समय था, क्या ज़माने हो गए, अब पायताने भी सराहने हो गए, और नीचाइयाँ भी हो गई ऊंचाइयाँ, फर्श भी अब शामियाने हो गए।
जिंदाबाद, क्या बात है, वाह।
और हम ना चाहते हुए भी कुछ ऐसे लोगों को हमें आत्मसात करना पड़ता है मजबूरी में। कहा यह है कि फ़र्ज़ हमको निभाना पड़ रहा है, फ़र्ज़ हमको निभाना पड़ रहा है, उसे फिर आजमाना पड़ रहा है। फ़र्ज़ हमको निभाना पड़ रहा है, उसे फिर आजमाना पड़ रहा है, और गले मिलकर गला जो काटता है, गले उसको लगाना पड़ रहा है।
क्या बात है, क्या बात है दादा, वाह।
और चार पंक्ति ये भी कहीं मंच के लिए सौंपता हूँ, इस मंच के लिए नहीं, लेकिन वो मंच जो समझौते पर आधारित हैं, ये विशिष्टता पर आधारित मंच था कि हमेशा नाज नखरे प्यार में ज़्यादा नहीं चलते,
क्या बात है, वाह।
हमेशा नाज नखरे प्यार में ज़्यादा नहीं चलते, जो खस्ता यान है मझधार में ज़्यादा नहीं चलते।
क्या कहने, वाह।
हमेशा नाज नखरे प्यार में ज़्यादा नहीं चलते, जो खस्ता यान है मझधार में ज़्यादा नहीं चलते। पढ़ो मंचों पे कुछ भी बात, लेकिन याद ये रखना, जो नकली नोट हैं बाजार में ज़्यादा नहीं चलते।
जिंदाबाद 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 जिंदाबाद
हमेशा नाज नखरे प्यार में ज़्यादा नहीं चलते, जो खस्ता यान है मझधार में ज़्यादा नहीं चलते।
जिंदाबाद
पढ़ो मंचों पे कुछ भी बात, लेकिन याद ये रखना, जो नकली नोट हैं बाज़ार में ज़्यादा नहीं चलते।
जिंदाबाद।
चार पंक्ति रखता हूँ, मैंने पाँच हज़ार मुक्तक लिखे, सबसे अच्छा मुक्तक सुनाता हूँ आपको, सुनिएगा।
स्वागत दादा, स्वागत।
बच्चों सुनिए आप लोग। कहा यह है कि झिड़कते हैं सुबह शाम जो माँ बाप को अपने।
क्या कहने, क्या कहने,
अगर कविता के मंच से संस्कारों की बात ना हो तो कविता नहीं हो सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल दादा,
सुनिएगा कि झिड़कते हैं सुबह शाम जो माँ बाप को अपने, वो जाके मंदिरों में पत्थरों से गिड़गिड़ाते हैं।
क्या कहने,
झिड़कते हैं सुबह शाम जो माँ बाप को अपने, वो जाके मंदिरों में पत्थरों से गिड़गिड़ाते हैं, और किसी नंगे बदन को एक कत्तर भी नहीं देते। अजीब लोग हैं दरगाह पे चादर चढ़ाते हैं।
क्या कहने, क्या कहने दादा, वाह, क्या कहने।
दो तीन चार मुक्तक और पढ़ देता हूँ, तरन्नुम से सुन लीजिएगा।
स्वागत दादा,
<clears throat> गला बहुत अच्छा नहीं है लेकिन सुन लीजिएगा। टूटा टूटा ही सही पर ये तीर जिंदा है।
क्या बात,
सुनिएगा।
टूटा टूटा ही सही पर ये तीर जिंदा है, करे जो फिक्र सभी की फकीर जिंदा है, करे जो फिक्र सभी की फकीर जिंदा है। मेरे शेरों को संभालो ऐ ज़माने वालो, मेरे शेरों को संभालो ऐ ज़माने वालो, मेरी गज़लों में अभी तक कबीर जिंदा है, मेरे गज़लों में अभी तक कबीर जिंदा है।
जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या कहने क्या कहने, वाह,
और साहब मूल्यवान वो होती है चीज़ जो हमारे पास नहीं होती है। बताएं क्या तुम्हें क्या क्या तलाश करता है। कैसी जहनियत है लोगों की, सुनिएगा दोस्तों। बताएं क्या तुम्हें क्या क्या तलाश करता है, मुखौटा ओढ़ के चेहरा तलाश करता है, मुखौटा ओढ़ के चेहरा तलाश करता है। आज के दौर के इंसान की फितरत ये है, आज के दौर के इंसान की फितरत ये है, ये पेड़ काट के छाया तलाश करता है, ये पेड़ काट।
जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या बात है, क्या बात है, वाह, जिंदाबाद,
और मित्रों, मैं अक्सर एक बात कहता हूँ मंच से, फेसबुक पर हमारे पाँच हज़ार दोस्त होते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता कि हमारे माता, माता पिता ने भोजन किया नहीं किया, उनकी दवाई आई या नहीं आई।
क्या कहने,
तब उन पंक्तियों को पढ़ना चाहता हूँ कि रिश्ते संभाल कर रखिए दोस्तों, रिश्ते बहुत ज़रूरी होते हैं।
स्वागत दादा, स्वागत,
क्यों ज़रूरी होते हैं, पंक्तियाँ पढ़ता हूँ, सुनिएगा।
स्वागत दादा, स्वागत,
<clears throat> कि ज़िंदगी के लिए रिश्ते बहुत ज़रूरी हैं, ज़िंदगी के लिए रिश्ते बहुत ज़रूरी हैं, गैर तो गैर हैं अपने बहुत ज़रूरी हैं, गैर तो गैर हैं अपने बहुत ज़रूरी हैं।
वाह,
सभी से जंग लड़े हम मगर ये ध्यान रहे। अब पंक्ति सुनना दोस्तों, सभी से जंग लड़े हम मगर ये ध्यान रहे, आखिरी वक्त में कंधे बहुत ज़रूरी हैं, आखिरी वक्त में कंधे बहुत ज़रूरी हैं।
क्या बात है, क्या बात है, वाह, जिंदाबाद,
और सुनिएगा दोस्तों, जब आज बहुत शॉर्ट करता हूँ, मैं जानता हूँ आप जाने के मूड में हैं, सुनिएगा। जब ये पीढ़ी अपने माता पिता से ये कहती है कि तुमने हमारे लिए क्या किया, तब वो जवाब देना चाहता हूँ, सुनिएगा। हमें क्या संस्कार देने थे और हम क्या संस्कार नहीं दे पाए, तब पंक्ति पढ़ता हूँ, सुनिएगा। काव्य पाठ को बहुत छोटा करता हूँ, तब सुनिएगा। बुजुर्गों की है क्या कीमत, वो कीमत भूल जाते हैं।
वाह,
सुनिएगा, बुजुर्गों की है क्या कीमत, वो कीमत भूल जाते हैं। हकीकत क्या है पगड़ी की, हकीकत भूल जाते हैं। हकीकत क्या है पगड़ी की, हकीकत भूल जाते हैं। वो माँ और बाप के मरने पे हमने देखा है बच्चे, वसीयत याद रखते हैं, नसीहत भूल जाते हैं।
क्या बात है दादा, क्या बात है, वाह, क्या बात है, वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या कहना,
वसीयत याद रखते हैं, नसीहत। और दो तीन मुक्तक माँ के नाम पढ़ना चाहता हूँ।
स्वागत स्वागत दादा,
मेरे प्रतिनिधि मुक्तक हैं, मैं उनको अक्सर पढ़ता हूँ, सुनिएगा। मैं एक बार महानगर में गया, मैंने उनसे पूछा, हमें, हम कवि सम्मेलन में थे, हमें एक घर में ठहरा दिया गया कोठी में। हमने कहा क्या यहाँ पर सब व्यवस्थाएं हो जाती हैं? उन्होंने कहा नहीं, यहाँ पर नौकर की बहुत समस्या रहती है, हमें मेड नहीं मिलती है। तो हमने कहा फिर कैसे करते हैं, आप दोनों लोग वर्किंग हैं। तो उन्होंने कहा गांव से माँ को बुला लिया है हमने। पंक्ति सुनना और लग जाए कि हाँ ये सच्चाई है इस समाज की। नई पंक्तियाँ चेतन भैया पढ़ता हूँ, सुनिएगा। कहा यह है कि बचा बचा कर थोड़ी थोड़ी माया रखनी पड़ती है, वो मानसिकता और ये पंक्तियाँ सुनिएगा। बचा बचा कर थोड़ी थोड़ी माया रखनी पड़ती है, कड़ी धूप में सर पर थोड़ी छाया रखनी पड़ती है।
क्या बात है, क्या बात है, वाह,
बचा बचा कर थोड़ी थोड़ी माया रखनी पड़ती है, कड़ी धूप में सर पर थोड़ी छाया रखनी पड़ती है। और इतना फर्क पड़ा है अम्मा तेरे मर जाने के बाद, अब बच्चों की खातिर घर में आया रखनी पड़ती है।
क्या कहने, क्या कहने दादा, क्या पंक्तियां हैं, वाह, लाजवाब, क्या पंक्तियां, वाह,
लेकिन साहब एक और चेहरा आपको दिखाता हूँ, उन महानगरों की विद्रूपता का एक और चेहरा सुनिएगा। कि और ज़माने थे जब थोड़े संस्कार बच जाते थे, हमारे रिश्ते कहीं पैसों की भागदौड़ में खो गए हैं।
क्या कहने,
तब पंक्ति पढ़ता हूँ, सौंपता हूँ दोनों आदरणीयों को कि और ज़माने थे जब थोड़े संस्कार बच जाते थे, रिश्ते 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 नाते बार बार बच जाते थे। और ज़माने थे जब थोड़े संस्कार बच जाते थे, रिश्ते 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 नाते बार बार बच जाते थे। चौका चूल्हा साफ सफाई बाकी घर के कामों में, जब तक माँ जिंदा थी मेरे कई हजार बच जाते थे।
क्या बात है, क्या बात है दादा, क्या बात है, वाह, क्या कहना है, वाह,
मैं आज जो भी कुछ हूँ माँ की बदौलत हूँ। और मैं आप सब बच्चों से एक निवेदन भी करना चाहता हूँ कि माता पिता और गुरुओं का बहुत सम्मान कीजिए। ये आपके वेल विशर होते हैं, आपके भविष्य के विषय में सब कुछ अच्छा सोच सकते हैं, सब, सब लोग ईर्ष्या कर सकते हैं, लेकिन एक शिक्षक अगर एक आई ए एस पैदा करता है तो उसको गर्व होता है, माता पिता को गर्व होता है।
बिल्कुल
आपके समकक्ष आपसे ईर्ष्या रख सकते हैं, लेकिन आपके गुरु आपसे कभी ईर्ष्या नहीं रख सकते, आपके माता पिता आपसे कभी ईर्ष्या नहीं रख सकते।
बिल्कुल बिल्कुल दादा,
तब पंक्ति पढ़ना चाहता हूँ कि आज मैं जो भी कुछ हूँ, दो तीन मुक्तक अंत में और सुन लीजिए, फिर इस सभा को हम, अ, स्थगित करेंगे।
स्वागत स्वागत दादा,
आ, मैं अक्सर एक बात कहता हूँ कि अगर ईश्वर या अल्लाह जो भी उसका नाम है, असलम भाई सुनिएगा, आपको सुन सौंपता हूँ, आपने बहुत मोहब्बत का इजहार किया है, सुनिएगा। तो मैं क्या उससे मांगना चाहता हूँ, सुनिएगा। और माँ के नाम ये भी एक नज़रिया देखिएगा, कहा यह है माँ के लिए हवाले से कि इससे बढ़ के दुनिया में कोई भी शय नहीं साहिब, चेतन भैया, कि इससे बढ़ के दुनिया में कोई भी शय नहीं साहिब, दिल से हाल दिल का ये पलों में जान लेती है।
वाह,
इससे बढ़ के दुनिया में कोई भी शय नहीं साहिब, दिल से हाल दिल का ये पलों में जान लेती है। और बिना देखे बिना छुए बिना बातें करे उससे अंधी माँ भी अपने बेटे को पहचान लेती है।
क्या बात है दादा, क्या बात है, वाह, क्या बात है, वाह,
तब मैं पढ़ता हूँ दादा, <clears throat> सुनिएगा, अंतिम दो मुक्तक और विराम चाहता हूँ, सिर्फ एक मिनट की बात है, सुनिएगा कि अगर वो ईश्वर या अल्लाह जो भी उसका नाम है वो मुझसे कहेगा तो मैं क्या उससे मांगना चाहता हूँ, सुनिएगा। परिंदे ने कहा उड़ने, और इस पंक्तियों को ले जाइए आप अपने साथ। परिंदे ने कहा उड़ने को थोड़ा आसमां दे दो, परिंदे ने कहा उड़ने को थोड़ा आसमां दे दो, हवस के एक पुजारी ने कहा सारा जहां दे दो, हवस के एक पुजारी ने कहा सारा जहां दे दो।
क्या कहने,
खुदा ने मुझसे जब पूछा अता क्या मैं करूं तुझको, कहा मैंने खुदाया मुझको वापस मेरी माँ दे दो।
क्या बात है दादा, क्या बात है, वाह, क्या बात है, क्या बात है, वाह,
कहा मैं और सब, जब हम छोटे थे गिर जाते थे खेलते हुए, माँ गोद में उठाती थी, फूंक मारती थी, कहती ठीक हो गया। उन एहसास को जिए चार पंक्ति और रखता हूँ कि मुझे ये कहा जाता है इस्लाम में कि माँ के पाँव के नीचे से जन्नत का रास्ता जाता है, सनातन में भी यही कहा जाता है माँ के पाँव के नीचे स्वर्ग होता है।
स्वागत है,
सुनिएगा, सौंपता हूँ आपको पंक्तियाँ कि मुझे जन्नत में दाखिल करने वाला पाँव थी अम्मा, मुझे जन्नत में दाखिल करने वाला पाँव थी अम्मा, अनूठी थी बहुत प्यारी वो शीतल छाँव थी अम्मा, अनूठी थी बहुत प्यारी वो शीतल छाँव थी अम्मा, वो खुद में संस्कारों की अजब सी पाठशाला थी, वो दो कमरे के छोटे घर में पूरा गांव थी अम्मा।
क्या कहने, जिंदाबाद, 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 क्या बात है दादा, क्या बात है, क्या बात है, वाह, क्या कहने,
वो दो और अंतिम अंतिम चार पंक्ति सौंप कर विदाई चाहता हूँ, सुनिएगा। और उसकी भूमिका में सिर्फ इतना है, मैं एक जगह बैठा हुआ था, हमारे एक मित्र का छोटा सा बच्चा सात आठ वर्ष का, उसने अपनी माँ से कुछ पैसे मांगे।
माँ के पास नहीं रहे होंगे, मना कर दिया माँ ने। तो उस बच्चे ने एक सवाल करा, पैसे नहीं थे तो हमें पैदा क्यों किया था? अक्सर ये सवाल आप रूबरू होते होंगे इन सवालों से। मेरे मन को चोट पहुंची और अंतिम चार पंक्ति सौंप कर विदा चाहता हूं आपसे।
स्वागत दादा,
सुनिएगा, इसमें एक शब्द आता है ज़हीन। ज़हीन कहते हैं बुद्धिमान को, आप सब लोग जानते हैं। और अंतिम चार पंक्ति, और बहुत बहुत अच्छा कार्यक्रम आप लोगों ने किया, आपको साधुवाद अर्पित करता हूँ।
स्वागत दादा।
स्वदेश का विशेष आभार इसमें चेतन भैया का। तो वो चार पंक्ति, क्या होती है माँ? माँ की ऐसी परिभाषा शायद पहले कभी किसी ने दी हो, मुझे नहीं याद, लेकिन मैं एक बात कहता हूँ कि मन से सर्वथा मौलिक पंक्तियाँ मैं पढ़ता हूँ, सुनिएगा। माँ क्या है, सुनिएगा। हमारी बात भी पहुँचे जरा सी उन ज़हीनों तक, हमारी बात भी पहुँचे जरा सी उन ज़हीनों तक, कि फिर आने लगे हैं सांप मेरी आस तीनों तक, कि फिर आने लगे हैं सांप मेरी आस तीनों तक। पता चल जाएगा माँ चीज क्या होती है फिर तुमको, क्या होती है माँ, पता चल जाएगा माँ चीज क्या होती है फिर तुमको। कोई पत्थर जरा तुम पेट पर बांधो महीनों तक, कोई पत्थर जरा तुम पे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार।